हेलो प्यारे future doctors, very good morning. कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आपका Unacademy NEET के इस चैनल पर। मेरा नाम है Mahendra Singh, मैं हूं आपका फिजिक्स Educator। अब बच्चों, सुपर 50 की शुरुआत है और अगले 10 दिनों में हम वो सारे मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स कंप्लीट करेंगे जिनसे ज्यादा करके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये जो सुपर 50 का session है, आज से लगाकर अगले 10 दिन तक ये आपको एज इट इज फॉलो करना है। ऐसा नहीं कि पहले दिन पूरे जोश है और फिर नेक्स्ट डे और उसके बाद धीरे धीरे आप जो है सोचने लगे कि क्या पता फायदा होगा कि नहीं होगा। ठीक है, तो क्या-क्या टॉपिक्स आज हम करने वाले हैं optics में। पहले मैं बता दूं बेटा, optics में दो चैप्टर्स हैं, ज्योमेट्रिकल optics और वेव optics. तो हम दोनों के टॉपिक्स कंप्लीट करेंगे। स्फेरिकल मिरर से क्वेश्चन आते हैं, इसलिए स्फेरिकल मिरर को सबसे पहले, फिर उसके बाद में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, आजकल बहुत ज्यादा क्वेश्चंस इसके देखे जा रहे हैं बेटा। फिर लेंस, प्रिज्म, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स, यहां पर आपका ज्योमेट्रिकल optics कंप्लीट हो जाता है। फिर Young's double slit experiment, diffraction and polarisation, ये तीन टॉपिक हैं आपके वेव optics से। राइट बच्चों, good morning, good morning, good morning everyone. Audio video सब कुछ क्लियर है जी? फटाफट से थम्स अप करके बताइए। चैट सेक्शन में एक बार जरा से हार्ट ड्रॉ कर दो, ठीक है, थोड़ी फायर इमोजी हो जाए। यस एवरीवन, यस, क्वेश्चंस करेंगे लेकिन केवल दो तीन दो तीन क्वेश्चंस बेटा। जैसे स्फेरिकल मिरर के एक दो सवाल कर लेंगे, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के एक दो सवाल करेंगे, लेंस के तीन चार सवाल करेंगे। वैसे जिनका हाई वेटेज है उनके ज्यादा क्वेश्चंस, जिनसे थोड़े से चांसेस कम है उनके कम क्वेश्चंस। ठीक है, आप लोगों को मैं एक सजेशन दूंगा कि ये कंप्लीट करने के बाद में एक बार पीवाईक्यू जरूर कर लेना। ऑल्दो आप लोगों ने करके रखे होंगे, एक बार आप प्रीवियस क्वेश्चंस जरूर से कर लेना बच्चों। ठीक है, यस, जल्दी से आ गए सभी लोग? हाँ जी, ये सुपर 50 का पहला session है बेटा। कल सुपर 50 का मॉडर्न फिजिक्स होगा। पूरे 10 दिन का शेड्यूल मैंने आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया है, ठीक है, और पूरे 10 दिन की सारी कहानी आज मैं आपको टेलीग्राम पर, आज मैं आपको टेलीग्राम पर बेटा, टेलीग्राम के चैनल का नाम कौन सा है? T dot me slash Mahi sir, T dot me slash माही सर फिजिक्स, ठीक है। आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे जाना है और टेलीग्राम पे जाकर बस केवल ये गूगल पे टाइप करना T dot me slash Mahi sir physics, अपने ब्राउजर में जाके डालोगे तो आप आराम से मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर पाओगे, ठीक है बच्चों। और इस टेलीग्राम चैनल पर optics के जितने भी मोस्ट एक्सपेक्टेड पीवाईक्यूज हैं वो सारे के सारे मैं डाल दूंगा, ठीक है, उनको एक बार आप सॉल्व कर लेना। ओके बच्चों, गुड गुड वेरी गुड। तो शुरू करते हैं, शुरू करते हैं बच्चों, very first topic which is spherical mirror. और समय कम लगे इसलिए बहुत प्रिसाइज मैंने सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। दो तरह के स्फेरिकल मिरर होते हैं बेटा, एक कॉन्केव और दूसरा होता है आपका कॉन्वेक्स, ठीक है। दिखाई दे रहा सभी लोगों को, दो तरह के स्फेरिकल मिरर होते हैं, एक होता है आपका कॉन्केव, दूसरा होता है बेटा आपका कॉन्वेक्स, ठीक है। अच्छा, कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ, ओ, ओ कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव होगी और कॉन्वेक्स मिरर की फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होगी। एक फॉर्मूला है बेटा जो यहां पर अक्सर काम में आता है और इसी पर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं NEET में, which is mirror formula, one by F equals to one by U plus one by V. बच्चों इस फॉर्मूले को यूज करते वक्त आपको सभी कन्वेंशन विथ प्रॉपर साइन रखने हैं। अगर इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में डिस्टेंस मेजर करते हैं तो पॉजिटिव लेते हैं, इंसिडेंट रे से ऑपोजिट डायरेक्शन में डिस्टेंसेस नेगेटिव लेते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। प्रिंसिपल एक्सिस, यहां पर ये जो आप देख रहे हैं ना, ये प्रिंसिपल एक्सिस है बेटा। इसके ऊपर जाओगे तो हाइट को पॉजिटिव लेंगे, इससे नीचे मेजर करोगे हाइट को नेगेटिव लेंगे, ठीक है। मान लो इंसिडेंट रेज अगर आपने इस तरफ से इंसिडेंट करी है, ये डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे है, तो जो भी डिस्टेंस इधर मेजर होगी वो पॉजिटिव होगी, जो भी डिस्टेंस इधर मेजर होगी वो नेगेटिव होगी। सारे डिस्टेंसेस कहां से मेजर करते हैं बेटा? पोल से मेजर करते हैं। कहां से मेजर करते हैं बच्चों? पोल से मेजर करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, यहां पर ये एफ क्या होता है बेटा? तो इस एफ को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं कि सर यहां पर जो एफ होता है वो होता है आर डिवाइडेड बाई टू, जहां पर आर क्या होता है? रेडियस ऑफ कर्वेचर बेटा। ये जो आप कर्वेचर देख रहे हो इसका रेडियस होगा, अगर यहां सेंटर है so this is your R value, यहां पर आपका एफ होता है बेटा, और इसी को अपन फोकल लेंथ कहते हैं, which is R divided by two. समझ में आ रही बात सबको? वो सारी बातें जो NEET के लिए जरूरी है, जिनसे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, वही सारी चीजें मैंने यहां पर लिख के रखी हुई है बेटा। एक और चीज, अभी देखो मिरर फॉर्मूला तो समझ में आ गया, उसके बाद में मैग्निफिकेशन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Magnification M is equal to minus V by U होता है। अब बच्चों ये जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यहां पर आप देख रहे हो, ये बताता है कि जो इमेज बनेगी उसकी हाइट क्या होगी, ऑब्जेक्ट की हाइट के बराबर होगी, उससे कम होगी या उससे ज्यादा होगी। अगर ऑब्जेक्ट की हाइट से कम होती है तो हम उसे बोलते हैं डिमिनिश्ड, और अगर ऑब्जेक्ट की हाइट से ज्यादा होती है तो हम उसे बोलते हैं एनलार्ज या मैग्नीफाइड बेटा, ठीक है। यस एवरीवन, यहां तक समझ में आ रही है?
बहुत बढ़िया। अब इन दोनों मिरर के स्पेसिफिकेशन लिखे हुए यहां पर देखो। कॉन्केव मिरर के केस में जो इमेज है वो रियल भी हो सकता है, वर्चुअल भी हो सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है बेटा। कॉन्केव मिरर के केस में जो इमेज है वो रियल भी हो सकता है और वर्चुअल भी हो सकता है। रियल होगा तो वो डिमिनिश्ड भी हो सकता है और मैग्नीफाइड भी हो सकता है। रियल में भी दो केसेस, यानी कि m का वैल्यू यहां पर लेस देन वन भी हो सकता है और मोर देन वन भी हो सकता है। लेकिन जब आप यहां पर बात कर रहे हो किसकी बेटा, कॉन्केव मिरर की, तो कॉन्केव मिरर का m नेगेटिव भी संभव है बेटा और कॉन्केव मिरर का m पॉजिटिव भी संभव है, क्योंकि कॉन्केव मिरर में एक ऐसा केस होता है जब u का वैल्यू कहां है बेटा, यहां पर आपका कोन है बच्चों, मैं बना देता हूं, देखो यहां पर है आपका पोल, यहां पर है आपका पोल, यहां पर है सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहां पर है आपका फोकस। तो जब आपका ऑब्जेक्ट यहां होता है, जब आपका ऑब्जेक्ट होता है बिटवीन पोल एंड फोकस, तो इसकी इमेज बनती है other side of the mirror बेटा। ये क्या होती है, इरेक्टेड होती है एंड लार्ज होती है। So this is the case जहां पर m का वैल्यू क्या होगा, मोर देन वन होगा। तो कॉन्केव मिरर अगर है और बोला जाए कि m is equal to three बेटा, या यूं कह दिया जाए कि height of image is three times height of object, तो यहां दो केसेस संभव हो सकते हैं, इमेज रियल भी हो सकता है, इमेज वर्चुअल भी हो सकता है। ठीक है, सारी बातें क्लियर हो गई समझ में यहां तक? बहुत बढ़िया, यस एवरीबॉडी, यहां तक क्लियर है। चलो अब आगे बात करते हैं। कॉन्वेक्स मिरर के केस में इमेज की अगर हम बात करेंगे हमेशा वर्चुअल होगी। एक बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन बेटा, कॉन्वेक्स मिरर के लिए हमेशा इमेज कैसी होगी, वर्चुअल होगी, हमेशा डिमिनिश्ड होगी, यानी कि ऑलवेज हाइट ऑफ इमेज कम होगा। एम का वैल्यू क्या होगा बच्चों, लेस देन वन ही होगा, और एम हमेशा कैसा होगा, एम ऑलवेज पॉजिटिव होगा, ये बात भी है। वी का वैल्यू पॉजिटिव होगा, यू का वैल्यू नेगेटिव होगा। ठीक है, मैक्सिमम कितनी इमेज डिस्टेंस हो सकती है बच्चों, फोकल लेंथ के बराबर, इससे ज्यादा नहीं होती। यानी कि जब रेज इंफिनिटी से आती हैं तो वो कहां पर जाकर मिलेगी, वो फोकस पर जाकर मिलती नजर आएगी। This is the maximum distance, इससे ज्यादा आपका इमेज का डिस्टेंस नहीं होता है। ठीक बच्चों, ठीक है, मिरर फॉर्मूला बता चुका हूं, मैग्निफिकेशन बता चुका हूं, एरियल मैग्निफिकेशन। कभी अगर आपने कोई ऑब्जेक्ट ऐसा ले लिया जिसका कुछ एरिया है बेटा, कभी आपने कोई ऑब्जेक्ट ऐसा ले लिया जिसका कुछ एरिया है, जिसकी लेंथ भी है, जिसकी हाइट भी है, वहां पर मैग्निफिकेशन फिर आपको ये वाला यूज करना पड़ेगा। ठीक है, अच्छा ये क्या है, rate of change of image distance, और ये क्या है बेटा, rate of change of object distance. तो ये भी फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे प्लीज आप ध्यान में रखें। क्या यहां तक सभी लोगों को सारी बातें समझ में आई? यस और नो एवरीवन? तो ये पूरा का पूरा स्फेरिकल मिरर एक सिंगल स्लाइड पर आपके सामने है। ये पूरा का पूरा स्फेरिकल मिरर एक सिंगल आपके सामने है बेटा। ठीक है, यहां पर मैग्निफिकेशन को हम यू की टर्म्स में भी लिख सकते हैं। इस मैग्निफिकेशन का formula m is equal to आपने पढ़ा होगा f divided by f minus u, ऐसे भी हम इसको बना सकते हैं। तो देर आर फॉर्मूलाज जो मैंने लिख दिए ताकि आपको क्या रहेंगे, ध्यान में रहेंगे, और ये फॉर्मूलाज पे ही क्वेश्चंस बनते बेटा NEET में। ठीक है, सबको क्लियर है? सवाल करवाता हूं, देखो आ जाओ जरा एक सवाल।
एक सवाल जो पढ़ाया उसी का सवाल कर लेंगे ना तो सारी चीजें हमारी क्लियर चलती जाएँगी बेटा, ठीक है। क्या बोला है इसको देखो जरा, एक मिनट रुकना बेटा, है ना। हाँ कुछ गड़बड़ दिख रहा था वहाँ पर, एक लाइन दिख रही थी ना, अब नहीं दिखेगी। चलो आ जाओ सवाल करते हैं। An object is placed on the principal axis of a concave mirror at a distance of 1.5, f is the focal length बेटा, the image will be, अच्छा the image will be, f उसका फोकल लेंथ लेना है और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस 1.5 f दिया है। NEET 2020 में सवाल आया था कॉन्केव मिरर से। तो बच्चों फॉर्मूला क्या है, 1 divided by f is equals to 1 divided by u plus क्या लिखेंगे बच्चों, 1 divided by v। Very good. Focal length कौन सा मिरर है, कौन सा मिरर है बच्चों, कॉन्केव मिरर है। तो फोकल लेंथ की वैल्यू को क्या रखना पड़ेगा, माइनस एफ रखना पड़ेगा। यू की वैल्यू क्या होगी बेटा, हमेशा नेगेटिवली जाती है, minus three F divided by two. One point five को मैं क्या लिख दूँगा बेटा, माइनस का three F by two plus V हमें निकालना है, जिसको निकालना है उसका साइन हम डिसाइड नहीं करते हैं, ठीक है। तो उसको मैं one by E one by V as it is रखूँगा। ये टू रेसिप्रोकल होके ऊपर जाएगा तो one by V is equal to, ये इधर लेकर आएँगे बेटा, इक्वल टू के इस तरफ उठाकर लाएँगे तो ये नेगेटिव क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। तो टू डिवाइडेड बाय यहां पर क्या होगा, थ्री एफ माइनस यहां पर क्या होगा बेटा, वन डिवाइडेड बाय एफ। आप यहां पर थ्री एफ एलसीएम लोगे बच्चों, वेरी गुड। ये बचेगा सर टू, यहां पर माइनस थ्री, तो v का वैल्यू सॉल्व होकर आ जाता है यहां से माइनस का थ्री एफ। क्या आ जाता है बच्चों, माइनस का थ्री एफ। ऑप्शन क्या टिक करेंगे, ए। मजा आया सभी लोगों को, आराम आराम से, कोई जल्दी नहीं है, बिल्कुल इत्मीनान से पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये था आपका पूरा का पूरा स्फेरिकल मिरर। स्फेरिकल मिरर में सारी कहानी समझ में आई बच्चों? स्फेरिकल मिरर के केस में सारी कहानी समझ में आई? किसी को कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं, ठीक है बच्चों। अब देखो ऐसे भी सवाल आते हैं, आपको बताता हूं जरा। ऐसे भी सवाल आते हैं, लीनियर ऑब्जेक्ट को अगर रख दिया जाए, एक कॉन्केव मिरर का ऐसा सवाल आपको कराता हूं। देखो यहां पर एक कॉन्केव मिरर है, मान लेते हैं इसकी फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर है बेटा। क्या है इसकी फोकल लेंथ कितनी बच्चों, 20 सेंटीमीटर। यहां से, यहां से आपको ये प्रिंसिपल एक्सिस दिया हुआ है। Here is the centre of curvature, here is the centre of curvature. अब बच्चों आपको यह कहा गया है कि एक ऑब्जेक्ट है which is 10 centimetre in length. बेटा कितना यहां पर एक ऑब्जेक्ट है which is 10 centimetre in length, बताओ इसकी इमेज की लेंथ कितनी होगी, बताओ इसकी इमेज की लेंथ कितनी होगी। और ये पहला पॉइंट इसका जो ए है वो कहां रखा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर बेटा, ठीक है।
सेंटर ऑफ कर्वेचर का मतलब यहां से डिस्टेंस कितनी है बच्चों, यहां से डिस्टेंस कितनी है, ये हो जाएगी टू एफ के बराबर, यानी कि कितनी हो जाएगी सर 40 सेंटीमीटर। अरे वाह। अब एक बात और बताता हूं, जब भी कभी कोई ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही रखा होगा तो उसका इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर बनेगा। कॉन्केव मिरर के केस में यह बात ध्यान रखना बेटा कि अगर ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा है तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनेगा, इमेज रियल होगा, इन्वर्टेड होगा और मैग्निफिकेशन 1, यानी कि जितना ऑब्जेक्ट का हाइट होगा उतना ही इमेज का भी हाइट होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा बच्चों, यहां पर हम क्या करने वाले हैं, सारी चीजों को देखो जरा। अब एक तो यहां पर आपकी इमेज यहीं बन जाएगी, एक पॉइंट तो ये बनेगा बेटा, लेकिन बी वाले को अगर आप देखोगे हमें बी के लिए सॉल्व करना है, तो जब हम बी के लिए सॉल्व करेंगे तो कैसा आएगा बच्चा, यहां पर आएगा 1 divided by F is equal to 1 divided by, हम लिखेंगे सर यू बी प्लस हम लिखेंगे यहां पर 1 divided by V B, 1 divided by F की जगह माइनस ट्वेंटी करेंगे, यू बी की जगह बच्चों माइनस का यहां पर क्या करेंगे 50 करेंगे। सर क्यों 50, सर क्यों 50? अरे बहुत सिंपल है बच्चों, बहुत सिंपल है, क्योंकि यहां पर आपने क्या लिया है, ये आपका है 40 प्लस ये क्या हो जाएगा 10, तो यहां से डिस्टेंस कितनी हो गई बच्चों बी की, टोटल 50 हो गई, प्लस आप यहां पर क्या लिखोगे बच्चों 1 divided by V B as it is, very good. 1 by V B को हमने वहीं रखा, यहां पर क्या करेंगे बेटा 1 बाई फिफ्टी को उठाकर इधर लाए, ये माइनस का 1 by twenty as it is था। एलसीएम कितना आएगा बच्चों, 100 का एलसीएम आ जाएगा, वेरी गुड। यहां पर आएगा 2 माइनस यहां पर आएगा 5, तो वीबी का वैल्यू कितना आ रहा है बच्चों, वीबी का वैल्यू आ रहा है माइनस का 100 डिवाइडेड बाय 3, माइनस का 100 डिवाइडेड बाय 3 का मतलब 33.33 सेंटीमीटर बेटा, कितना आ रहा है 33.33 सेंटीमीटर नेगेटिव। इसका मतलब यह है कि जो आपका ए है उसका इमेज यहीं पर बना और बी का इमेज कहीं यहां बनेगा, तो ये इमेज आपको ऐसी दिखाई देगी। क्या ये सबको समझ में आ रहा है बच्चों? जो मैंने इमेज बनी वो दिखाई दे रही है, वेरी गुड। जो मैंने इमेज बनाई वो दिखाई <coughs> दे रही है, बहुत बढ़िया। तो ये इमेज यहां पर होगी। अब इसकी लेंथ कैसे निकालोगे सर? ये टोटल 40 है, ये टोटल कितना है बच्चों 40 सेंटीमीटर है, ये टोटल कितना है बच्चों 33.33 सेंटीमीटर है। आंसर कितना आएगा जल्दी भैया? सब में 50 नहीं, नहीं सब में 50 नहीं होता, तो यहां पर अपन ने दिया है ऐसे, ठीक है। यहां यूबी का वैल्यू उसने दिया ना बेटा, ये बी यहां पर कितना 10 सेंटीमीटर दूर दिया। अगर ये मान लीजिए ऑब्जेक्ट 20 सेंटीमीटर का होता तो यहां पर ये स-, या कितना हो जाता, 60 हो जाता बेटा।
अगर ये 5 सेंटीमीटर दिया होता तो यहां पर क्या हो जाता, 45 हो जाता बेटा, ठीक है, ऐसे लेना होता है, ठीक है। 6.67, वेरी गुड। तो इमेज लेंथ क्या हो जाएगी बेटा, L prime A B is equal to, आप बोलेंगे सर 6.67, सॉरी 6.7, 6 पॉइंट क्या आ जाएगा, 6.67 is the correct, 6.67 centimetre is the answer, ठीक है। ऐसे सोचना होता है लीनियर आपको जो है डिस्टेंसेस के लिए, लीनियर ऑब्जेक्ट्स के लिए, ठीक है बच्चों, यहां तक बात समझ में आई, वेरी गुड। अब एक छोटी सी ट्रिक और बता देता हूं, वो भी आ जाओ जरा, एक छोटी सी चीज और बता देता हूं, ठीक है। हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा है कि sir d v divided by d t is equal to minus of m square into में क्या होता है बच्चों, d u divided by d t. अब ध्यान से सुनना, अगर ऐसा होता बेटा, इफ ऑब्जेक्ट, यहां पर क्या करता बेटा, if object moved by, moved by, ठीक है, से 1 सेंटीमीटर टूवर्ड्स, क्या लिखेंगे बेटा, towards mirror, mirror, then, then image moved by, then image moved by, image कितने से मूव करेगा बच्चों, इमेज मूव्ड बाय, तो आप लिखोगे image moved by delta V और उसका वैल्यू होगा minus of m square into में डेल्टा यू। यहां पर डेल्टा यू का वैल्यू आपको 1 सेंटीमीटर दिया है, आप डेल्टा वी आराम से कैलकुलेट कर सकते हो। बस एक चीज ध्यान रखना, ये डेल्टा यू बहुत छोटा होगा तो आप इस डायरेक्ट फॉर्मूले को यहां पर अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज नहीं। मैं क्वेश्चन लेकर आया हूं बेटा प्रीवियस ईयर का, अभी सॉल्व करवाऊंगा आपको, ठीक है। यस एवरीवन, सबको समझ में आया? हाँ, फोकल लेंथ माइनस ट्वेंटी क्यों लिया? अरे बेटा क्योंकि कॉन्केव मिरर है और मैंने फोकल लेंथ 20 क्वेश्चन में गिवन थी, ये सवाल मैंने बनाया आपके सामने, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बेटा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। हम सभी लोग जानते हैं whenever ray travel from one medium to another medium, तो मीडियम के चेंज होने से रे बैंड होता है और इसी को हम कहते हैं, इसी बेंडिंग ऑफ रे को हम रिफ्रैक्शन का फिनोमेनन कहते हैं। जब भी लाइट रे क्या करेगी बेटा, डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में जाएगी। कहां पर बच्चों? डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में एक ऐसा एंगल होता है जहां पर angle of refraction in the rarer medium becomes 90 degree. ये मेरा डेंसर मीडियम है, ये मेरा रेरर मीडियम है और यहां पर एंगल थीटा सी वो क्रिटिकल एंगल है जिस पर आपका angle of refraction in the rarer medium becomes 90 degree. Snell's law लगाएंगे बेटा। स्नेल्स लॉ लगाने का सिंपल तरीका सिखा रखा है मैंने। क्या करते हैं, जिस मीडियम से इंसिडेंट किया उसका म्यू इंटू में उस मीडियम में sine of angle which is sine theta C. किस मीडियम में जा रहे हो बेटा? 1 में, तो यहां पर आपने लिखा 1। कितना यहां पर एंगल है? 90 डिग्री। तो साइन थीटा सी पता चल जाता है 1 डिवाइडेड बाय म्यू। अब बच्चों साइन थीटा सी यहां पर 1 बाई म्यू आ रहा है, मतलब म्यू के साथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, और कॉचिस फॉर्मूला से mu is inversely proportional to lambda, तो यहां पर साइन थीटा सी क्या होगा बेटा? लैम्डा के बराबर होगा। ये भी one of the previous year का क्वेश्चन है कि अगर मेरे पास दो कलर है, एक वॉयलेट और एक रेड बेटा, तो किसका लैम्डा बड़ा होगा? हम सब लोग जानते हैं रेड का लैम्डा बड़ा होगा। तो किसका क्रिटिकल एंगल बड़ा होगा बेटा? तो यहां पर हम बोलेंगे sir critical angle of red will be Bigger. Critical angle of red क्या होगा बेटा? बड़ा होगा as compare to critical angle for what? Violet colour. ठीक बच्चों, समझ आया? बहुत बढ़िया। अच्छा, अब देखो, अगर आप यहां पर देखोगे एंगल अगर आपने जीरो रखा, लाइट ऊपर निकल जाएगी। थीटा सी से कोई भी कम एंगल होगा तो लाइटें कहां निकलेगी बेटा? ऊपर निकलेगी। यहां तक, इस एंगल तक तो लाइट हमको दिखाई दे रही है, मतलब एक एरिया बनेगा बेटा सर्कुलर जिसमें से लाइट बाहर निकलेगी। यस बच्चों, इसके इस तरफ क्या है बेटा? परफेक्ट ब्लैकआउट है, क्योंकि इससे थोड़ा भी एंगल आपने ज्यादा किया लाइट रिफ्लेक्ट बैक करेगी सेम मीडियम में। ठीक है, तो बच्चों इस एरिया को कैसे कैलकुलेट किया जाए? ये एरिया होगा बेटा पाई आर स्क्वायर, ये एरिया क्या होगा बेटा? पाई आर स्क्वायर, और यहां पर आर का फॉर्मूला होता है H divided by H square divided by mu square minus one, जहां पर म्यू क्या है आप जानते हो बेटा। ठीक है, तो यहां से एरिया कैलकुलेट किया जा सकता है, सब लोगों ने देखा एरिया ऑफ विजिबिलिटी। या फिर सवाल ऐसा आ जाए कि ये जो आप देख रहे हो ना, इस सर्कल से लाइट बाहर आ रही है, अब इस लाइट को बाहर आने से रोकना है तो यहां पर कितने डायामीटर का ढक्कन लगाना पड़ेगा, कितने डायामीटर की डिस्क रखनी पड़ेगी, तो ये भी कैलकुलेट किया जा सकता है। अरे भाई आर का वैल्यू हम जानते हैं ना, H divided by under the root of mu square minus one, तो हम रेडियस निकाल सकते हैं डिस्क की। एवरीवन, बहुत बढ़िया सर, ये भी लॉजिक समझ में आ रहा है। अब बात करते हैं बच्चों प्रिज्म की। ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्रिज्म बेटा। प्रिज्म में ऐसे दो यहां पर रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस होते हैं, एक बेस होता है बेटा, इस एंगल को हम बोलते हैं प्रिज्म एंगल, जिसकी वैल्यू होती है R one plus R two. क्या है आर वन बेटा? यहां पर एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन और ये एक एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। ठीक है, R one plus R two prism के अंदर दिखाए गए हैं। रे का जो इनिशियल डायरेक्शन है और जो फाइनल डायरेक्शन है, उन दोनों में एक डेविएशन आपको देखने को मिलता है, उसको बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। फॉर्मूला होता है बच्चों I plus E minus A. Derivation is not required at this point of time, derivation is not required. सब लोग बस मुझे बता दो, समझ में आ रहा है चीजें, जो हम सवाल समझ रहे हैं, जो हम फॉर्मूलाज समझ रहे हैं, मैं क्विक रिवाइज करवा के क्वेश्चंस करवाना चाह रहा हूं आप लोगों को। That is the idea of this super 50 everyone. Okay, अब अगर कंडीशन ये हो जाए कि सर आई और ई दोनों क्या हो जाए बराबर बराबर बेटा, तो डेल्टा का वैल्यू डेल्टा मिनिमम हो जाएगा, और मिनिमम डेल्टा का फॉर्मूला आता है बेटा टू आई माइनस ए। ठीक है, ray inside the prism is parallel to the base बेटा, इस कंडीशन में रे क्या हो जाती है, पैरेलल टू द बेस हो जाती है। ठीक बच्चों, ये सारी बातें समझ में आ गई। अच्छा, यहीं से अगर हम क्या करेंगे बेटा, यहीं से अगर आप आई का वैल्यू निकालोगे, यहीं से अगर आप क्या निकालोगे बेटा, आई का वैल्यू निकालोगे, और जानते हो इस कंडीशन में, जानते हो इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में ए का वैल्यू आपका टू आर के बराबर हो जाएगा, क्योंकि अगर ऐसा है ना तो इस कंडीशन में R one is equal to R two is equal to R हो जाएगा बेटा। यहां पर आर वन और आर टू दोनों वैल्यू बराबर हो जाते हैं। तो प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसको निकालने का एक फॉर्मूला क्वेश्चंस आते हैं। अब अगर यही प्रिज्म क्या हो जाए बेटा, थिन हो जाए, तो डेल्टा का formula A mu minus one होगा। कोई भी लाइट रे जो कि व्हाइट लाइट है, प्रिज्म पे अगर आपने इंसिडेंट करी तो सिंस यहां पर देखो delta is dependent on mu बेटा, डेल्टा किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है बेटा? म्यू पे डिपेंड कर रहा है। म्यू लैम्डा डिपेंडेंट है। म्यू किस पर डिपेंडेंट है बेटा? लैम्डा पर डिपेंडेंट है। अलग अलग कलर का अलग अलग लैम्डा है, इसलिए अलग अलग लाइट रेस का अलग अलग एंगल ऑफ डेविएशन मिला। रेड सबसे कम डेविएट हुआ, वॉयलेट सबसे ज्यादा डेविएट हुआ, क्योंकि वॉयलेट का लैम्डा क्या है, वॉयलेट का म्यू क्या है बेटा, सबसे ज्यादा है, ठीक है। तो यहां पर आपको दिख रहा है डेल्टा वी में और डेल्टा आर में डिफरेंस है, उसी डिफरेंस को हम बोलते हैं बेटा angle of dispersion, which is mu V minus mu R into में ए बेटा। डिस्पर्सिव पावर क्या होता है? Theta divided by delta Y, mean deviation. और मीन कलर हम किसको लेते हैं? येलो कलर को। तो mu V minus mu R divided by mu Y minus one. समझ आया एवरीवन? सवाल करें। बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बढ़िया, आ जाओ जरा। If the critical angle for total internal reflection from the medium to vacuum is 45 degree, then the velocity of light in the medium is बेटा 2020 में, देखो जरा 2020 में सवाल, पहला भी 2020 का, दूसरा भी 2020 का, मतलब 2020 में optics से इतने सवाल आए थे। बताओ, critical angle theta C, critical angle theta C, जल्दी से सोचो। टेलीग्राम नोट्स में, टेलीग्राम में नोट्स आ जाएंगे 100% बेटा। देखो हमने ये देखा था कि sir sine theta C is equal to यहां पर क्या होता है आपका, होता है 1 divided by mu, 1 divided by mu बेटा, ठीक है, 1 डिवाइडेड बाय म्यू, या फिर यूं कह दीजिए कि sir mu in rarer medium divided by mu in denser medium. Mu को कैसे डिफाइन करते हैं? म्यू को डिफाइन करते हैं ऐसे बेटा, c divided by velocity of light ray in the rarer medium divided by c divided by velocity of light ray in the denser medium. तो ये आएगा बेटा आपका वी डी डिवाइडेड बाय यहां पर वी आर, सी से सी कैंसिल हो जाएगा। म्यू का फॉर्मूला होता है बच्चों c divided by v, mu का फॉर्मूला होता है बच्चों c divided by v, ठीक है। चलो अब उसने बोला है the velocity of light in the medium, medium में कितनी होगी, यानी कि डेंसर मीडियम में, क्योंकि वी आर का वैल्यू तो हम कितना लिखेंगे 3 इंटू में क्या लिखोगे बच्चों, 3 इंटू में 10 raise to the power 8 metre per second होगा, क्योंकि ये हम एयर कंसीडर कर रहे हैं और एयर में स्पीड ऑफ लाइट होता है 3 इंटू में 10 रेस टू the power 8। तो यहां से वी डी का वैल्यू कितना आएगा बच्चों, वी डी का वैल्यू आ जाएगा सर यहां पर सी इंटू में क्या आ जाएगा बच्चों आपका साइन थीटा सी, या सी की जगह आप इसको बोलेंगे वी आर, अदरवाइज नहीं तो सी से कंफ्यूज हो जाओगे। तो ये आ जाएगा बेटा 3 इंटू में 10 raise to the power 8 into में 1 divided by root two. Correct option क्या आ गया बच्चों, बी आ गया, ठीक है। समझा सभी लोगों ने, एकदम आराम आराम से इत्मीनान से बता रहा हूं बेटा, आगे आ जाओ। A ray is incident at an angle of incident I on the surface of the small angle prism बेटा, ठीक है, small angle prism with prism angle A बेटा, emerges normally from the opposite surface. If the refractive index of the material of the prism is mu, then the angle of incidence is nearly equal to. एक तो आपको जो प्रिज्म लेना है वो थिन प्रिज्म लेना है, ठीक है, एक तो आपको जो प्रिज्म लेना है वो कैसा लेना है बच्चों, थिन प्रिज्म लेना है एवरीवन।
ये देखो ऐसा थिन प्रिज्म लिया आपने, कोई भी लाइट रे यहां से अपोजिट सरफेस से कैसी कर रही है बेटा, परपेंडिकुलरली बाहर निकल गई, बहुत अच्छे। तो यहां पर ये आपका नॉर्मल होगा, so this will be your angle of incident बेटा, यहां पर ऐसे लाइट रे आनी चाहिए, very good. So this is your angle of incidence I. अब अगर ये वाला एंगल ए है, ये वाला एंगल आपका 90 है, so this will be your 90 minus A बेटा। और अगर ये 90 माइनस ए है तो ये वाला एंगल आपका 100% ए हुआ। सभी लोग देखो भाई, अगर मेरा ये वाला एंगल ए है, ये वाला एंगल 90 डिग्री है, तो ये वाला एंगल क्या होगा, 90 माइनस ए। अब ये वाले दोनों आपस में फिर 90 पर है तो ये ए ही हुआ ना, बहुत अच्छे। अब यहां पर क्या लिखोगे, स्नेल्स लॉ। इस पॉइंट पर हम क्या लिखेंगे बच्चों, स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ क्या बोलता है, यहां से आपने इंसिडेंट किया, यहां पर आपका रिफ्लेक्शन हुआ है, तो वन इंटू में आप लिखेंगे sir sine of I is equal to mu into में आप लिखेंगे sir sine of angle of refraction, जो कि ए के बराबर होगा। सिंस यहां पर आपको बोला गया है कि ये जो आपका प्रिज्म है ये थिन है और स्मॉल एंगल प्रिज्म है बेटा, कैसा प्रिज्म है आपका, स्मॉल एंगल प्रिज्म है। तो आई भी यहां पर क्या होगा बेटा, आई भी यहां पर टेंडिंग टू जीरो होगा और ए भी यहां पर क्या होगा बेटा, टेंडिंग टू जीरो होगा। उस चक्कर में साइन ऑफ आई को आप नियरली इक्वल्स टू आई लिख लोगे और साइन ऑफ ए को भी आप नियरली इक्वल्स टू ए लिखोगे। तो बच्चों यहां पर रिजल्ट आ जाएगा I is equals to mu A. क्या आ जाएगा दोस्तों, I is equals to mu A. ये भी सबको समझ में आ गया, बहुत बढ़िया, ठीक है भैया, ये भी क्लैरिटी है, राइट बच्चों, इस बात की भी क्लैरिटी हुई ना, ठीक है। आगे आ जाओ, अगला, A thin prism P1 of angle 4 degree and refractive index 1.54 is combined with the another prism P2 of refractive index कितना बेटा 1.72 produces dispersion without deviation. Dispersion without deviation मतलब बस इतना सा है बच्चों, मतलब बस इतना सा है कि अगर एक कोई प्रिज्म आपका ऐसा रखा है, एक कोई प्रिज्म अगर आपका ऐसा रखा है, तो उसके बिल्कुल बगल में दूसरा प्रिज्म आपने ऐसे रख दिया, ठीक, दूसरा प्रिज्म आपने ऐसे रख दिया, ये इस तरह से। क्या चाहते हो आप यहां पर, कंडीशन को पढ़ो, कंडीशन है डिस्पर्जन होगा चलेगा, यानी कि कलर्स स्प्रेड हो जाए चलेगा, लेकिन डेविएशन नहीं होना चाहिए। नेट डेविएशन के जीरो होने का मतलब है बेटा, नेट डेविएशन के जीरो होने का मतलब है sir delta one plus delta two मिलकर जीरो हो जाएंगे। सर जीरो डेल्टा वन मतलब क्या लिखोगे, प्रिज्म एंगल ए इंटू में क्या लिखोगे बेटा, म्यू वन माइनस वन, और प्लस क्या लिखोगे, prism angle A prime into क्या लिखोगे बच्चों, mu two minus one. Very good, बहुत बढ़िया। यहां से आपको ए प्राइम की वैल्यू निकालनी है, दैट वुड बी माइनस आएगा बच्चों mu one divided mu one minus one, नीचे आएगा म्यू टू माइनस वन और इंटू में आएगा ए। सो साथियों यहां पर आप लिखेंगे माइनस, ये हो जाएगा सर 1.54 माइनस वन, नीचे आ जाएगा बच्चों 1.72 माइनस वन और इंटू में एंगल आएगा आपका 4 डिग्री।
सॉल्व किया, क्या वैल्यू आएगी यहां पर सॉल्व करते हैं सर, ये रिजल्ट आएगा आपका 0.54 डिवाइडेड बाय कितना आएगा बच्चों, पॉइंट आपका 72 इंटू में 4 डिग्री, आंसर माइनस में चल रहा है। अच्छा 18 से कट हो रहा है बेटा, ये 3 टाइम्स जाएगा, ये 4 टाइम्स जाएगा, तो जब आपने सॉल्व किया तो you are getting the result which is कितना बच्चों, 3 डिग्री। कितना आंसर आ जाएगा आपका, 3 डिग्री होना चाहिए। इसको हम बोलते हैं क्राउन ग्लास, इसको हम बोलते हैं फ्लिंट ग्लास। कई बार ऐसे आपको देखने को मिल सकता है बेटा, इसका नाम लिखा जाएगा क्राउन ग्लास, इसका नाम लिखा जाएगा सवाल में फ्लिंट ग्लास। तो ये आपको पता होना चाहिए क्राउन एंड फ्लिंट किसे कहते हैं बेटा, ठीक है। क्राउन एंड फ्लिंट फ्लिंट किसे कहते हैं, इसको अपन कहते हैं बच्चों क्राउन ग्लास, इसको अपन कहते हैं बच्चों फ्लिंट, ठीक है। समझ गए सभी लोगों को, क्लियर है, ये फॉर्मूला हो गया। अच्छा, यहीं पर इसी सवाल में अगर ऐसा होता कि डेविएशन हो चलेगा, डिस्पर्जन नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए बेटा, तो यहां पर आप बोलोगे सर डेविएशन हो चलेगा, डिस्पर्जन नहीं होना चाहिए, तो आपको लिखना पड़ता सर थीटा नेट को जीरो करते तो लिखते sir theta one plus theta two. अब थीटा का फॉर्मूला तो आप जानते हो ना, पढ़ा रखे हैं। थीटा का फॉर्मूला क्या होता है सर, म्यू वी माइनस क्या होता है, म्यू आर इंटू में ए। तो यहां से भी चाहते तो आप फ्लिंट ग्लास का ए निकाल सकते थे, बट इसमें आपको दोनों प्रिज्म के लिए म्यू वी और म्यू आर के वैल्यूज गिवन होने चाहिए। ठीक बच्चों, समझ में आ रही है सारी बातें? देखो आधे घंटे में 3 टॉपिक निपट गए। अगला लेंस बच्चों, जब दो आपके पास, जब हम बात कर रहे होते रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस बेटा, जब हम बात करते बच्चों रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस, एक फॉर्मूला हम यूज करते हैं, यहां पर मैं आपको बता देता हूं, ठीक है, थोड़ा ठीक रहेगा। हेडिंग डालेंगे बच्चों रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस, ठीक है, आप लोग देखेंगे refraction, refraction through curved surface, क्योंकि हो सकता है डायरेक्ट सवाल इस पर आ जाए। रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस, ठीक है, रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस, क्योंकि सिमिलर चीजें हैं ना, तो करने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर इस तरह का कर्व्ड सरफेस होता है, इस तरफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन होता है, इस तरफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू होता है, और अगर रेज इस तरफ से इंसिडेंट की जा रही हो, रेज इस तरफ से इंसिडेंट की जा रही हो, यहां पर रखा हो बेटा ऑब्जेक्ट, इस तरफ बन रहा हो अगर आपका इमेज, तो रिलेशन बनता है, रिलेशन बनता है mu two divided by V minus यहां पर बनता है बेटा mu one divided by U is equal to, relation आता है बच्चों mu two minus mu one whole divided by R. Proper sign convention के साथ, साइन कन्वेंशन वही है, इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में, इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में वैल्यूज को पॉजिटिव कंसिडर करेंगे और ऑपोजिट डायरेक्शन में नेगेटिव कंसिडर करेंगे। म्यू टू क्या है बेटा, उस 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 मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें क्या होती है, इमेज बनती है। म्यू वन क्या है बेटा, उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जहां से रेज ओरिजिनेट करती है, यानी कि जिसमें ऑब्जेक्ट रखा होता है। ठीक, ये बाल को बात समझ में आ रही है। तो इसी फॉर्मूले पर बेस्ड यहां पर क्या बनता है बेटा, अगर आए एक साथ आपने क्या कर दिया, एक साथ आपने दो कर्वीलीनियर सरफेस ले लिए, और दोनों तरफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम है, या तो वन वन या फिर जो भी दिया हुआ हो बेटा, ठीक है। और ये लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू एल है, तो यहां पर एक लेंस मेकर फॉर्मूला बनता है बेटा, one by F equals to mu L divided by mu M minus one, one by R minus one by R two. यहां पर भी आपको प्रॉपर साइन कन्वेंशन यूज करना है, ठीक है, प्रॉपर साइन कन्वेंशन यूज करने। जैसे मैं बता दूं, अगर इस तरफ से रेज इंसिडेंट हो रही है, मोस्ट ऑफ द केसेस में लेफ्ट से राइट ही हम इंसिडेंट करते हैं, तो यहां पर हम आर वन को प्लस कंसिडर करते हैं बेटा और हम आर टू को माइनस कंसिडर करते हैं। ये कन्वेंशन भी मैंने लिख दिया, ठीक है। अच्छा, लेंस का फॉर्मूला होता है बेटा one by F is equal to one by V minus one by U. क्या डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है बच्चों दोनों में? तो डिफरेंस बड़ा सिंपल है, आप लोग देख रहे हैं, आप लोग देख रहे हैं कि सर डिफरेंस बड़ा आसान है। मिरर के केस में one by U plus one by V था, यहां पर one by V minus one by U है। ये लेंस के फॉर्मूले में इतना डिफरेंस है। यहां पर भी आपको क्या करना है बच्चों, यू और वी को प्रॉपर साइन के साथ यूज करना है। मैग्निफिकेशन क्या होगा बच्चों, वी डिवाइडेड बाय यू होगा। दो तरह के लेंस आप पढ़ते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स लेंस, इसी को कॉन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं, और इसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है। क्या होती है बच्चों, इसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है। एक लेंस होता है जिसको कॉन्केव लेंस कहते हैं, इसी को डाइवर्जिंग लेंस कहते हैं, इसकी फोकल लेंथ नेगेटिव होती है। ये छोटी-छोटी बातें आप ध्यान रखोगे। अगर हम लेंस को कट करते हैं तो दो एक्सेस मैंने बना रखे बेटा, एक एक्स एक्सिस और एक ये वाला वाई एक्सिस। अगर आप एक्स के अलोंग कट करोगे तो ना तो लेंस का मटेरियल बदला और ना ही रेडियस ऑफ कर्वेचर बदले, इसलिए कोई भी चेंज नहीं होगा। एफ प्राइम का वैल्यू एफ के बराबर होगा, पावर भी पावर सेम रहेगा बेटा। सर ये पावर क्या चीज है, ये तो आपने लिखी नहीं। अरे बेटा power P is equal to क्या होता है, हंड्रेड डिवाइडेड बाय यहां पर होता है एफ, और ये एफ अपन सेंटीमीटर में लेंगे तो ऊपर हंड्रेड, यहां पर अगर ऊपर सौ लिखा है तो एफ को सेंटीमीटर में लेना पड़ेगा, ठीक है। डायोप्टर में वैल्यू आती है। अगर आपने कट किया ऐसे बेटा, अगर आपने कट किया वाई वाई के अलोंग तो आपका फोकल लेंथ हो जाएगा डबल और पावर हो जाएगा आधा। माफ करना बेटा, पावर हो जाएगा आधा, पावर हो जाएगा आधा, नोट्स में गड़बड़ हो गई थी। पावर क्या हो जाएगा बच्चों, आधा हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज, अगर दो लेंसेज को आपने क्या किया, डी डिस्टेंस पे रखा है, so this will be the effective lens का फॉर्मूला, इफेक्टिव फोकल लेंथ का फॉर्मूला बेटा। और अगर कॉन्टैक्ट में रखा है तो ये डी का वैल्यू जीरो हो जाएगा। अच्छा एक बात बता दें, अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो फोकल लेंथ को प्लस लिखेंगे, अगर ये कॉन्केव होता तो फोकल लेंथ को माइनस लिखते। ये फॉर्मूला यूज करते वक्त कन्वेंशन का ध्यान रखना। मैं बस आप लोगों को एकदम क्रिस्प इंफॉर्मेशन इस पॉइंट ऑफ टाइम पर, आखिरी दस दिन बचे हैं जो जरूरी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उतना करके हम सीधा सवालों की दुनिया में प्रवेश करेंगे बेटा, ठीक है। मजा आ रहा है सभी लोगों को, एवरीवन हाउस द जोश, बहुत बढ़िया, ठीक है भाई।
आ जाओ, आ जाओ ना, यहां पर बात करते हैं sir. Power of the biconvex lens is 10 diopter, okay, and the radius of curvature of the surface is 10 centimeter, then the refractive index of the material of the lens is. एक बात आपको बताता हूं बेटा, एक बात अगर याद रखोगे काम आसान हो जाएगा। जब भी कभी आप यहां पर 1 by F is equal to देखते हैं, यहां पर होता है सर ये म्यू है ना, और यहां पर होता है सर ये ऐसे mu minus one, this is mu minus one into में यहां पर हम लिखते हैं sir one by R one minus one by R two. एक छोटी सी बात लिख रहा हूं बेटा, बाई कॉन्वेक्स का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनो। बाई कॉन्वेक्स का मतलब होता है जब आपका आर वन आर टू के बराबर हो जाए, जब आपका आर वन आर टू के बराबर हो जाए। और बच्चों अगर, अगर म्यू का वैल्यू थ्री बाई टू है, यानी कि ग्लास प्रिज्म, ग्लास यहां पर अगर है मटेरियल ऑफ लेंस बेटा, और R one equals to R two is equals to R है, तो फोकल लेंथ जो है वो आर के बराबर आती है, ये पता होना चाहिए, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब यहां पर देखते जरा, पावर अगर आपके पास 10 डायोप्टर है, पावर अगर 10 डायोप्टर है तो फोकल लेंथ कितना होगा बच्चों, फोकल लेंथ होगा 100 डिवाइडेड बाय 10, यानी कि कितना हो जाएगा सर 10 सेंटीमीटर। अरे ये तो किसके बराबर आ रहा है, आर के बराबर आ रहा है, ये तो किसके बराबर आ रहा है, आर रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर। ये तो तभी हो सकता है जब आपका लेंस मटेरियल कौन हो बेटा, ग्लास हो, यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थ्री बाई टू होगा। नहीं, अगर ऐसे याद रख के कैलकुलेशन करना होता तो भी बड़ी आसान थी भाई। 1 divided by F is equal to क्या लिखते हैं, mu minus one, biconvex lens है इसलिए एक को लिखते हैं वन बाई आर और माइनस दूसरे को लिखते हैं माइनस का वन बाई आर बेटा, वेरी गुड। यहां पर लिखते हैं वन डिवाइडेड बाय प्लस का टेन, वेरी गुड। ये होता सर म्यू माइनस वन। यहां पर ये क्या हो जाता बेटा, टू डिवाइडेड बाय आर, और आर का वैल्यू क्या होता बेटा, 10 होता। अरे आर का वैल्यू यहां पर क्या हो जाता, आप देखते ना यहां पर माइनस माइनस प्लस होता two by two by R, यही तो लिखना पड़ता है ना एवरीबॉडी, वेरी गुड। अब जब आप इसको सॉल्व करते तो आंसर आपके सामने है, वैल्यू वही आती बेटा, ठीक है। Are you guys getting my point और नॉट? कैसे 10 से 10 कैंसिल होता, ये 2 नीचे आता, this is one by two is equal to mu minus one, तो म्यू का वैल्यू आता बेटा वन बाई टू प्लस वन, यानी कि आंसर आता सर थ्री बाई टू। मैंने सॉल्व भी कर दिया, मैंने डायरेक्ट भी कर दिया, याद रखने वाली कुछ चीजें हैं वो याद भी रखने के लिए बोल दी और आपका काम हो गया बेटा। neet 2018 में एक सवाल आया था बहुत जोरदार, neet 2018 में सवाल आया था एक बहुत जोरदार, उसको समझो। An object is placed at a distance of 40 centimeter from the concave mirror of focal length कितना बेटा 15 सेंटीमीटर। कहां रखा गया था? Concave mirror. मिरर का सवाल है, मैंने कहा था ना डेल्टा यू अगर कम है तो डायरेक्ट डेल्टा वी निकाला जा सकता है। ये वो सवाल है जिसमें डेल्टा यू कम नहीं है, ठीक है बच्चों, आ जाओ जरा। An object is placed at a distance of 40 centimeter in front of the concave mirror of focal length 15 centimeter. If the object is displaced through distance of 20 centimeter towards the mirror, displacement of the image कितना होगा? इमेज कितना वैल्यू से डिस्प्लेस करेगी, किस तरफ मूव करेगी? तो बच्चों फॉर्मूला क्या लिखोगे? फॉर्मूला लिखो। अच्छा देखो, पहली चीज तो ये समझो कि इनिशियल वैल्यू कितना था बेटा, इनिशियल यहां पर अगर आप देखोगे 40 था और बाद में उसको 20 centimetre towards the mirror move करवाया, यानी कि वो 20 सेंटीमीटर मिरर के करीब चला गया। कितना मूव किया? 20 centimetre, which is not a very small value. तो आप डायरेक्ट आंसर नहीं कर सकते, आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो कैसे कैलकुलेशन करेंगे बच्चों? तो आप लिखेंगे ऐसे, 1 divided by F is equal to 1 divided by U plus क्या लिखेंगे बच्चों, 1 डिवाइडेड बाय वी। आप लिखेंगे सर ऐसे 1 डिवाइडेड बाय फोकल लेंथ को क्या लिखोगे, माइनस फिफ्टीन। सर क्यों माइनस पंद्रह? क्योंकि कॉन्केव मिरर है। अच्छा, यू को क्या लिखोगे बेटा, माइनस का यहां पर 40 और प्लस वी आपको निकालना है, इसको लिखेंगे वी वन. ठीक है, बहुत बढ़िया। तो 1 divided by V one is equal to 1 divided by 40 minus यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, 1 डिवाइडेड बाय आपका 15। ठीक है एवरीवन, यहां तक बात समझ में आ रही है सभी लोगों को? Good job, good job. क्या हम एलसीएम ले सकते हैं बेटा? क्या हम एलसीएम ले सकते हैं? तो 120 can be the LCM बेटा, 120 मैंने यहां पर लिया तो यहां पर आ जाएगा सर 3 और ये आ जाएगा आपका 8। ठीक है, तो वैल्यू कितनी आ रही sir, V one is equal to minus का 120 divided by 5 which is equal to minus का 24 सेंटीमीटर। अब यहां पर अगर आपने 20 सेंटीमीटर क्या किया बेटा, ऑब्जेक्ट को टुवर्ड्स द मिरर धक्का दिया, तो तुम्हारा U2 कितना रह जाएगा बच्चों, तुम्हारा U2 रह जाएगा माइनस में 40 में से 20 को माइनस करना पड़ेगा, यानी कि आंसर आएगा माइनस का 20 सेंटीमीटर एवरीवन, माइनस का 20 रह जाएगा। तो आप फिर से लिखोगे 1 डिवाइडेड बाय माइनस का 15 is equal to 1 divided by minus का 20 और यहां पर प्लस लिखोगे 1 डिवाइडेड बाय we to. यहां से we to का वैल्यू कैलकुलेट करोगे 1 divided by 20 minus 1 divided by 15। LCM हम ले सकते हैं सर यहां पर 30 हमने लिया, सॉरी 60 एलसीएम लेना पड़ेगा, 30 नहीं 60। तो जैसे 60 एलसीएम लिया सर यहां पर आएगा 3, यहां पर आएगा 4, तो V2 का वैल्यू कितना आ रहा है बेटा, माइनस का 60 सेंटीमीटर। अरे भाई, अरे भाई समझ में आ रहा है सर। एक इमेज कहां पर बन रही, माइनस चौबीस पर, एक कहां बन रही बेटा, माइनस साठ पर। दोनों के बीच का डिफरेंस देखो 36 सेंटीमीटर, और ये पोल से दूर आ रहा है, मतलब आपका अवे जा रहा है। तो आप बोलोगे 36 centimetre away from the mirror, option B. ठीक बच्चों, ठीक बच्चों, एवरीवन, ये 100 मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स कंप्लीट कर लीजिए, 90% चांसेस है पेपर इसी से आएगा। ठीक है, अच्छा, two identical glass, mu is equal to three by two, equiconvex lens of focal length F बेटा, each are kept in contact, the space between the two lenses is filled with water, the focal length of the combination is 2016 और 18 में एज इट इज सवाल रिपीट हुआ था बेटा। ये क्या बोल रहा है, सवाल को समझाते हैं। उसने ऐसा बोला कि यार यहां पे ना आपके पास इस तरह का एक सेटअप है, ठीक है। एक आपके पास कॉन्वेक्स लेंस है, दूसरा भी यहां पर आपके पास क्या है बेटा, कॉन्वेक्स लेंस है, और ये दोनों कॉन्वेक्स लेंस आपस में से टच में है, ठीक है, आपस में से टच में है। इन कॉन्वेक्स लेंस के बीच में, इन कॉन्वेक्स लेंस के बीच में बेटा यहां पर क्या किया, पानी भर दिया। इन कॉन्वेक्स लेंस के बीच में क्या किया बेटा, यहां पर ना पानी भर दिया, यहां पर पानी भर दिया। तो एक तरह से कॉन्केव लेंस बन गया बेटा, एक तरह से क्या बन गया, कॉन्केव लेंस बन गया। वेरी गुड। अब इस कॉम्बिनेशन का बताओ, इस कॉम्बिनेशन का फाइनल जो एफ इक्विवेलेंट है वो क्या होगा? अगर इसकी फोकल लेंथ बेटा एफ है और इसकी भी फोकल लेंथ बेटा एफ है, जो कि किसके बराबर होती है, आर के बराबर। मैंने यही समझाया, रेडियस ऑफ कर्वेचर के बाई कॉन्वेक्स लेंस है मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर। तो ये जो कॉन्केव आपका यहां पर जो लेंस है बेटा, कॉन्केव लेंस, इसका फोकल लेंथ निकाला जा सकता है। कैसे निकालोगे? तो वन डिवाइडेड बाय आपको लिखना पड़ेगा सर एफ प्राइम, या इसको एफ टू बोल दीजिए, one divided by F two is equal to ये हो जाएगा म्यू माइनस वन इंटू में formula one divided by R one minus one divided by R two. बच्चों यहाँ पर म्यू का वैल्यू पानी है इसलिए four by three minus one, यहाँ पर ये आर वन भी आपका क्या होगा बेटा, माइनस का आर होगा, और आर टू आपका यहाँ पर प्लस का आर होगा बेटा, ठीक है। आप देखो जरा आर वन इस वाले के लिए आप इधर मेजर करोगे इंसिडेंट रे से ऑपोजिट डायरेक्शन में इसलिए माइनस, और इस वाले के लिए आप आर इधर मेजर करोगे यानी कि plus R, minus plus minus plus दोनों समझना पड़ेगा, ठीक है एवरीवन, बहुत बढ़िया। अब आपने यहां पर देखा कि सर ये दोनों माइनस माइनस हो गए, तो this result comes out to be sir one by three, और ये हो गया सर माइनस का टू डिवाइडेड बाय आर, यानी कि एफ टू का वैल्यू हो गया बच्चों यहां पर three R divided by two minus का, मतलब ये कुल मिलाकर माइनस का three F divided by two हो गया, ठीक है बच्चों। अब यहां पर कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ क्या निकालोगे, F equivalent is equal to one divided by F one plus आप लिखोगे बेटा one divided by F two, ये यहां पर आपको इसको टू कर दीजिए, इसको आप क्या कर दीजिए टू बेटा, टू क्यों किया, क्योंकि इसका और इसका दोनों का ऐड हो जाएगा, बहुत बढ़िया। तो आप लिखेंगे sir two divided by F, और माइनस आपको लिखना पड़ेगा बच्चों, माइनस आपको लिखना पड़ेगा यहां पर, this is two divided by three F, और जब आप यहां से सॉल्व करोगे तो you will be getting this option, ठीक है। कितना फोर एफ डिवाइडेड बाई थ्री बेटा, कितना आ जाएगा फोर एफ डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है, four F divided by three, option C will be the correct. क्या लॉजिक था, बस इतना सा कि इन दोनों का, इन दोनों लेंसेज का फोकल लेंथ गिवन था, ये बीच वाले लेंस का फोकल लेंथ नहीं दिया था, इसका फोकल लेंथ अलग से निकालना पड़ा हमको, बस इतनी सी बात है, ठीक है बच्चों, क्लियर है, आया समझ में सभी लोगों को? अरे पूरा करके बताएं, पूरा करके बताएं, कैसे बालक हो भाई, पूरा करके बताएंगे। लीजिए भाई पूरा करके बताते हैं। एलसीएम क्या लोगे? एलसीएम ले लोगे थ्री एफ। एलसीएम क्या ले लोगे? थ्री एफ। यहां पर क्या बनेगा? सिक्स बनेगा, माइनस क्या बनेगा? टू बनेगा। आंसर कितना आएगा? Four divided by three F. O three F by, sorry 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 three F divided by क्या आएगा बेटा? थ्री एफ डिवाइडेड बाई फोर आएगा। रेसिप्रोकल करना था ना एफ को, अरे रेसिप्रोकल करना भूल गए हम, रेसिप्रोकल करना भूल गए। थ्री एफ डिवाइडेड बाई फोर आएगा। वेरी गुड वेरी गुड बच्चों, डी ऑप्शन इज करेक्ट। ठीक है, चलो भाई यहां तक बात समझ में आ गई है ना। अब आप लोगों के लिए गाना लिखा था पहले, वो सुना देते फिर आगे बढ़ते। ठीक है, सुना दे गाना, सुना दे जरा, चैट सेक्शन में दिल विल फैलाओ फिर सुनाते हैं। ठीक है, है कि नहीं? मस्त मजा आया, मस्त मजा आया, क्योंकि अब हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स पर जाने वाले हैं बेटा, अब हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स पर जाने वाले हैं। ठीक है, यस बच्चों, everybody, yes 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 sir, बहुत मस्त गाना है और इसे सुनते रहना। ठीक है, आवाज मेरी इतनी सुरीली तो नहीं है लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं। है तैयार हम, है तैयार हम, हर मुश्किलों को हराना है, बस आगे बढ़ते जाना है, ना रुकना कभी ना थकना है, खुली आंखों से देखा जो सपना है, हर हाल में डॉक्टर कोट को पाना है। तैयार हम, है तैयार हम, है तैयार हम, है ना। चलो आओ बेटा, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में एक होता है सिंपल माइक्रोस्कोप, एक होता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप, और फिर होते हैं आपके एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप बेटा। ठीक है, तो सबसे पहला काम हम करते हैं किसके ऊपर बेटा? ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट पे। डायग्राम जो आप देख रहे हैं वो है सिंपल माइक्रोस्कोप का। जब भी कभी किसी ऑब्जेक्ट को least distance of distinct vision के अंदर रखा जाता है, नॉर्मल ह्यूमन आई का least distance of distinct vision यानी कि जहां तक हम ऑब्जेक्ट्स को क्लियरली देख सकते हैं वो 25 सेंटीमीटर होता है। अगर आपने ऑब्जेक्ट को 25 सेंटीमीटर के विदिन रखा तो आप उसे क्लियरली देख नहीं पाएंगे। तो माय डियर फ्रेंड्स, अगर हमने यहां पर एक कॉन्वेक्स लेंस रखा इस तरह से, तो ये मदद करेगा मैग्निफिकेशन की, मैग्निफिकेशन को यहां पर इंक्रीज करके बेटा, क्या करेगा, व्यूइंग एंगल इंक्रीज कर देगा। ठीक है, तो आपने यहां पर यू नॉट पर ऑब्जेक्ट को रखा है, तो यहां पर आपने आंख के बिल्कुल पास रखा होता है ये लेंस को, और ये इसकी इमेज को कहां बना देगा बेटा, डी पर। डी पे भी बना सकता है और इमेज को इंफिनिटी पर भी बनाया जा सकता है। ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन ये ऑब्जेक्ट कहां रखा है। अगर ये यू नॉट पे रखा है तो इमेज डी पर बनेगी, और अगर इसको आपने फोकस पे रख दिया तो इमेज इंफिनिटी पर बनेगी। ठीक है बच्चों, आ रही है बात समझ में? तो वो दो केसेस यहां पर आप देखिएगा जरा, final image formed at infinity, इसी को हम बोलते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट या फिर लिस्ट आई स्ट्रेंड कंडीशन बेटा। तो m का वैल्यू होगा minus D by F, m का वैल्यू क्या होगा बच्चों, माइनस डी बाई एफ होगा, ठीक है, वेरी गुड। अगर फाइनल इमेज कहां पर बनेगी बेटा, डी पर, या फिर स्ट्रेंड आईज का कंडीशन हो तो m का वैल्यू होगा बेटा माइनस में one plus D by F. क्या होगा बच्चों, one plus D by F. Minus नहीं, यहां पर मैग्निफिकेशन प्लस ही आएगा, मैग्निफिकेशन प्लस आएगा बेटा, क्योंकि सेम डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में आपका इमेज बन रहा है। जिस डायरेक्शन में हाइट आपका ऑब्जेक्ट का हाइट है उसी डायरेक्शन में आपका इमेज बन रहा है, इसलिए मैग्निफिकेशन पॉजिटिव। ठीक है बच्चों, एवरीवन मजा आया? दोनों फॉर्मूले याद रख लो, पूरे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स में formula are very most important बेटा, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप की। इसमें दो तरह के लेंस होते हैं बेटा, दोनों ही कॉन्वेक्स लेंस होते हैं। एक को हम कहते हैं ऑब्जेक्टिव जिसकी फोकल लेंथ कम होती है, एक को हम कहते हैं आईपीस जिसकी फोकल लेंथ ज्यादा होती है बच्चों, ठीक है। यहां पर भी दो कंडीशन होती है, ध्यान से देखिएगा। फाइनल इमेज अगर आपकी इंफिनिटी पर बन रही हो, या फिर इसको नॉर्मल एडजस्टमेंट कहा जाए, या फिर इसी को हम लिस्ट स्ट्रेन्ड कंडीशन कह सकते हैं। तो जब आपका आईपीस कहां बनाएगा इमेज बेटा, इंफिनिटी पर, तो यूई का वैल्यू एफ के बराबर होगा, एफ ई के बराबर होगा, यूई का वैल्यू एफ ई के बराबर होगा, और फॉर्मूला बनेगा बेटा मैग्निफिकेशन का minus of V naught by U naught into में क्या होगा बेटा, D divided by F E, ठीक है। फॉर्मूला याद रखना। अगर फाइनल इमेज आपकी कहां पर बन रही हो, least distance of distinct vision पर, स्ट्रैंड आई कंडीशन है, वीई का वैल्यू डी होगा, यूई का वैल्यू एक्स होगा बेटा, और जब इसको सॉल्व करेंगे लेंस फॉर्मूला लगाकर तो मैग्निफिकेशन आएगा m is equal to minus V naught by U naught one plus D by F E. ध्यान से सुनना, इस कंडीशन में, इस कंडीशन में ये वाली जो कंडीशन है बेटा, यहां पर दो लेंसेज के बीच का जो लेंथ होता है, इस कंडीशन में दो लेंसेज के बीच का जो लेंथ होता है वो हो जाएगा बेटा वी नॉट प्लस, यहां पर आप लिखोगे F E, V naught plus F E बेटा। और सेकंड कंडीशन में जो आप लिखोगे length between the two lenses V naught plus U E. और बच्चों यहां पर अगर आपने ये कहा कि object is placed very close to the lens, बेटा ध्यान से सुनना, अगर आपने इस ऑब्जेक्ट को लेंस के बहुत करीब रखा और ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ बेटा बहुत यहां पर क्या है, कम है, टेंडिंग टू जीरो, उस कंडीशन में आपका मैग्निफिकेशन हो जाएगा L by F naught one plus D by F E, यानी कि V naught by U naught को किससे रिप्लेस कर दिया बेटा, एल बाई एफ नॉट से। एक सवाल लेकर आया हूं मैं बिल्कुल ऐसा ही जो मैं आपको अभी करवाऊंगा, ठीक, यस और नो एवरीवन? बहुत बढ़िया। ब्लर कुछ भी नहीं दिख रहा है बेटा, बिल्कुल सब कुछ क्लियरली विजिबल है। देखो आप जरा, मैं कंप्लीटली यूट्यूब पर साथ में फीड लेकर चल रहा होता हूं, ठीक है। ये जरूर है कि ब्लैक पर कलर कॉम्बिनेशंस आपको उस तरह के प्रॉपर ना दिख रहे हो, दे, uh, दिस पॉसिबिलिटी इज देयर बेटा, ठीक है। बस ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि सर ये यहां पर हमको विजिबल नहीं हो रहे उस तरह से, ठीक है। समझ में आ रही बात सबको, क्लियर है?
यहां तक परेशानी तो नहीं है? चलो बेटा आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में अगला ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में आते हैं अगले जिनको हम कहते हैं टेलीस्कोप बेटा। These are the instrument used to see far away objects बेटा, जैसे स्टार्स हो गए, प्लैनेट्स हो गए, ठीक है। अब मैं एक बात बता दूं बेटा, स्टार्स और प्लैनेट यानी कि जो फार अवे प्लेस्ड ऑब्जेक्ट है उन्हीं के लिए मैंने फॉर्मूला लिखे हुए हैं। If any object is closer to the objective तो उसके लिए आपको लेंस फॉर्मूला लगाकर एक्चुअल कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, ठीक है। हालांकि ऐसा सवाल neet में नहीं, आईआईटी में आता है। तो साथियों यहां पर भी कंडीशन वही होगी, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप आपके सामने है, दो लेंसेज यहां पर होते बेटा, एक ऑब्जेक्टिव एक आईपीस। फर्क इस बात का है कि यहां पर ऑब्जेक्टिव बड़ा होता है और आईपीस आपका छोटा होता है। क्यों रखते हैं हम ऑब्जेक्टिव को बड़ा? क्योंकि हम चाहते हैं मोस्ट ऑफ द लाइट जो आ रही है इंफिनिटी से वो इसमें एंटर कर सके, सो दैट हमें इमेज बहुत क्लियर नजर आए बेटा, कुछ भी ब्लर ना दिखे, इसलिए हम इसको बड़ा रखते हैं, ठीक है। चलिए फाइनल इमेज अगर इंफिनिटी पर बनेगी या फिर नॉर्मल एडजस्टमेंट कंडीशन हो या फिर लिस्ट स्ट्रेंथ कंडीशन हो, यानी कि वीई का वैल्यू इंफिनिटी तो यूई का वैल्यू एफई के बराबर होगा, उस कंडीशन में मैग्निफिकेशन होगा बेटा minus of F naught divided by F E. कभी कुछ कंडीशन गिवन ना हो सवाल में, मान लो कभी कोई कंडीशन गिवन ही नहीं है कि यार नॉर्मल एडजस्टमेंट है कि डी पर इमेज बन रहा है कि क्या, उस कंडीशन में आपको हमेशा नॉर्मल एडजस्टमेंट मान के चलना है बेटा। अगर कुछ नहीं कहा तो हम ये वाला केस मान के चलेंगे। फाइनल इमेज अगर आपका डी पर बनेगा तो वीई का वैल्यू डी होगा, यूई का वैल्यू एक्स होगा बेटा, और फॉर्मूला है आपका m is equal to F naught divided by F E one plus F E divided by D. ध्यान रखना one plus F E divided by D है। ये है आपके मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले in case of astronomical telescope. आप लोगों की सहूलियत के लिए मैंने नोट्स इस तरह से बना दिए बेटा कि सारे यहां पर simple microscope, compound microscope, astronomical telescope, terrestrial, Galilean, सारे ये दोनों नहीं पूछे जाते बेटा, ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये सारे फॉर्मूलाज यहां पर मैंने लिख दिए हैं ताकि आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने में परेशानी ना हो। तो पूरी की पूरी लिस्ट आप लोगों के लिए रेडी है, ठीक है बच्चों, एवरीवन बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाएं, गुड, वेरी गुड। सवाल करते हैं बच्चों, सवाल करते हैं। क्या बोला है? Astronomical refracting telescope will have a large angular magnification and high angular resolution when it has an objective lens of. आप देखो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप के केस में क्या करते हैं, हम ऑब्जेक्टिव लेंस को लेते हैं लार्जर फोकल लेंथ का और आईपीस को लेते हैं छोटी फोकल लेंथ का, राइट। तो ऑब्जेक्टिव लेंस ऑफ क्या लिखा है, large focal length and large diameter बेटा, large focal length and small diameter बेटा, ठीक है, small focal length and large diameter, small focal length and small diameter. क्या करोगे जल्दी बताओ, ठीक है। तो यहां पर आपको चाहिए हाई एंगुलर रिजोल्यूशन भी, और आपको चाहिए बेटा यहां पर क्या बेटा, तो आप लिखेंगे सर दोनों चीजें, हाई फोकल लेंथ होनी चाहिए और लार्ज डायमीटर होना चाहिए, ठीक बच्चों, एवरीवन बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो आ जाओ, आ जाओ बेटा, ठीक है, आ जाओ। हाँ, टेलीग्राम पर पीडीएफ से सेंड कर देंगे बेटा, ठीक है। <laughs> हाँ अच्छा, अगला, the magnifying power of astronomical telescope for the normal adjustment is 50, the focal length of the eyepiece is 2 बेटा, required length of the telescope for the normal adjustment बेटा, एल का वैल्यू पूछा है यहां पर क्या होगा for the normal adjustment, for the normal adjustment बेटा, नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए, नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए एल का वैल्यू क्या होगा ये आपसे पूछा है। बच्चों एक छोटी सी बात करते हैं, देखो यहां पर एक छोटी सी बात करते हैं, ध्यान से देखो क्या दिया आपको, नॉर्मल एडजस्टमेंट की बात कर रहा है, नॉर्मल एडजस्टमेंट की बात कर रहा है और आपको मैग्नीफाइंग पावर दिया हुआ है 50 बेटा, ठीक है। नॉर्मल एडजस्टमेंट में हम लिखते हैं मैग्नीफाइंग पावर का magnitude F naught divided by F E बेटा, और ये हमको 50 दिया हुआ है। अच्छा, साथ ही साथ आईपीस का फोकल लेंथ हमको 2 दिया हुआ है, तो एफ नॉट का वैल्यू कितना हो जाएगा बेटा, 50 multiply by F E, that would be बेटा 50 मल्टीप्लाई बाय 2, तो यहां पर एफ नॉट का वैल्यू कितना आ रहा है बेटा, 100 सेंटीमीटर। अरे वाह, एफ नॉट का वैल्यू कितना आ रहा है बेटा, 100 सेंटीमीटर। अच्छा, एफ नॉट का वैल्यू अगर 100 सेंटीमीटर आ गया तो एल क्या होगा, नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए एल होगा बेटा F naught plus F E, तो हम यहां पर लिखेंगे सर 100 और प्लस क्या लिखेंगे 2, करेक्ट आंसर क्या करेंगे बेटा ए। ठीक है बच्चों, समझ आ रही बात सब लोगों को, बहुत बढ़िया। अब आगे बात करते हैं अगला सवाल, ठीक है। Microscope having objective of focal length यहां पर कितना बेटा 1 सेंटीमीटर एंड आईपीस is 6 centimetre. बहुत कम फोकल लेंथ है बेटा ऑब्जेक्टिव की, ध्यान से सुनना, ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ बहुत कम है। If the tube length is three thirty centimetre, image is formed at least at a distance of distinct vision, what is the magnification produced by the microscope बेटा, डी का वैल्यू 25 लेना है। मैंने अभी आपको एक केस बताया था कि अगर u यहां पर क्या हो जाए बेटा दिया नहीं हो, या u टेंडिंग टू क्या हो जाए बेटा जीरो हो जाए, ऑब्जेक्टिव अगर यहां पर क्या होगा फोकल लेंथ का बहुत छोटा होगा, फोकल लेंथ की यहां पर ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ बहुत छोटी होगी, उस कंडीशन में मैग्निफिकेशन का formula would be L divided by क्या लिखेंगे बेटा एफ नॉट, और यहां पर क्या आता है 1 प्लस आपका D divided by F E. Very good. तो एल का वैल्यू क्या लिखोगे बेटा, एल का वैल्यू क्या लिखोगे, एल का वैल्यू लिखेंगे अपन ऐसे, यहां पर 30 आ जाएगा, यहां पर 1 आ जाएगा, ये 1 माइनस सॉरी प्लस, यहां पर क्या लिखेंगे 25 डिवाइडेड बाय एफ ई 6। अच्छा एक बात और बता दूं कि जब भी कभी मैग्निफिकेशन के फॉर्मूलाज यूज करेंगे उसमें साइन कन्वेंशन नहीं रखना होता है। जब भी कभी बच्चों आप लोग मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यूज करोगे उसमें साइन कन्वेंशन यूज नहीं करोगे, ठीक है। सॉल्व किया सर, तो यहां पर कितना बनेगा, दिस वुड बी, ये हो जाएगा सर आपका 30 इंटू में कितना हो जाएगा बेटा यहां पर आपका 31 डिवाइडेड बाय दिस, तो ये आपका कैंसिल हुआ 5 से, पाँच तरी पंद्रह समथिंग, यानी कि ऑलमोस्ट 150 आंसर आएगा। 150 से थोड़ा सा ज्यादा बट नियर अराउंड आंसर हमारा यहां पर हो जाएगा। अप्रॉक्स हमें करना है 150 इज द करेक्ट आंसर। ठीक बच्चों, क्लियर है, समझ आया सबको? विच फॉर्मूला इज इंपॉर्टेंट, कैसे लगाना है, क्या लगाना है, ये पता होना चाहिए। एक बार फटाफट से बताओ कि हाँ भैया यहां तक बातें सारी समझ में आ गई, हमको सारी कुछ क्लैरिटी हो चुकी है, यहां तक सारी बातें समझ में आ गई, परफेक्ट क्लैरिटी हो चुकी है। ठीक है, आगे आओ बच्चों, अब और बात करते हैं sir Young's double slit experiment में आपका स्वागत है। यानी कि पूरा का पूरा ज्योमेट्रिकल Optics कंप्लीट हो चुका है जस्ट एक घंटे में बेटा। अब हम बात करेंगे यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट की। जब भी कभी किसी सोर्स से लाइट रेस जब दो ओपनिंग्स पर एक साथ गिरती है तो उन ओपनिंग से किसी भी पॉइंट पर जब लाइट रेस पहुंचती है तो वहां पर होता है बेटा पाथ डिफरेंस। क्या होता है बच्चों? पाथ डिफरेंस, जिसकी वजह से होता है फेज डिफरेंस बेटा। Relation between the path difference and phase difference is written there. Delta phi is equal to 2 pi by lambda into में डेल्टा एक्स। अगर डेल्टा एक्स है तो डेल्टा फाई होगा, डेल्टा फाई होगा बेटा तो यहां पर आपको आई कैलकुलेट करना पड़ेगा। अगर आई का फॉर्मूला होगा I one plus I two, two times of under root I one plus I two cos of phi बेटा। ठीक है, अगर यहां पर कंडीशन ये है कि I one is equal to I two is equal to I naught हो जाए तो इस आई का फॉर्मूला हो जाता है बेटा 4 टाइम्स ऑफ आई नॉट और ये हो जाएगा आपका cos square phi divided by 2। ये एक नया फॉर्मूला हम यहां पर बना सकते हैं। ठीक बच्चों, एवरीवन मजा आ रहा है, एकदम कम समय में ज्यादा कवर कर रहे हैं तो बढ़िया लग रहा है। ठीक है, अच्छा चलो, इंटेंसिटी के इसी फॉर्मूले को इन टर्म्स ऑफ एम्पलीट्यूड भी लिखा जा सकता है because intensity is directly proportional to amplitude बेटा, and intensity is directly proportional to width of slit also. ये वाली ओपनिंग बेटा, ये वाली ओपनिंग, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। यहां पर पाथ डिफरेंस को हम बोलते हैं delta x is equal to d sine theta which is equal to n lambda, it is condition of maxima बेटा। Sin theta is nearly equal to tan theta which is equal to y by d because Young's double slit experiment में हमारे कोर्स में क्या है बेटा, ये d बहुत बड़ा होता है, ये d बहुत बड़ा होता है, ये वाला d बहुत छोटा होता है, इसलिए ये सारे एंगल हम थीटा की तरह ट्रीट कर सकते हैं। तो बहुत स्मॉलर एंगल थीटा के लिए sin theta can be tan theta which is y divided by d, ये y है, ये आपका d है, तो यहां से डेल्टा x का वैल्यू आएगा बेटा d y divided by capital D। तो यहां से हम y की जब वैल्यू कैलकुलेट करेंगे और डेल्टा x की जगह लिखेंगे बच्चों n लैम्डा, तो y का वैल्यू आ जाएगा n lambda d divided by small d, और यहां पर हम इसको बोलते हैं पोजीशन ऑफ nth मैक्सिमा। अगर n का वैल्यू 0 है हम इसको बोलेंगे सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज बेटा, n का वैल्यू 1 है हम इसको बोलेंगे फर्स्ट ब्राइट फ्रिंज बेटा, n का वैल्यू 3 है हम इसको बोलेंगे थर्ड ब्राइट फ्रिंज बेटा, n का वैल्यू अगर 6 हो हम इसको बोलेंगे सिक्स्थ ब्राइट फ्रिंज बेटा। यानी कि जिस नंबर ऑफ फ्रिंज के बारे में बात कर रहा है, से आपसे कहे 11th ब्राइट फ्रिंज तो आपको n का वैल्यू 11 रखना है।
अगर आपसे कोई कहे एट्थ ब्राइट फ्रिंज बेटा, आठवीं ब्राइट फ्रिंज, तो एन का वैल्यू आपको आठ रखना है। सिंपल मैंने आपके लिए करके रखा हुआ है यहां पर, ठीक है। Yes everyone, yes sir, lambda capital D divided by small D, ये वैल्यू आ गई, बहुत बढ़िया। अब बच्चों यहां पर देखो, यही delta x equals to D sine theta is equals to two n minus one lambda by two, this is the condition of minima dark fringes बेटा। इसमें अगर आप y की वैल्यू निकालोगे two n minus one lambda capital D divided by small D, और इसमें n का वैल्यू वन से शुरू होता है, यहां पर n का वैल्यू जीरो नहीं होगा, यानी कि कोई भी सेंट्रल डार्क फ्रिंज जैसी कोई कॉन्सेप्ट नहीं होती। इसलिए वन का मतलब है फर्स्ट डार्क, टू का मतलब है सेकंड डार्क, थ्री का मतलब है थर्ड डार्क, फाइव का मतलब है फिफ्थ डार्क, ये पता होना चाहिए सबको, ठीक है एवरीबॉडी, समझ आया सबको? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। अच्छा, फ्रिंज विड्थ क्या होती है? बिटवीन टू, बिटवीन टू, अभी देखो यहां पर आपको बताते हैं, ऐसे होता है यहां पर ना बच्चों, यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, यहां पर ऐसा होता है कि यहां पर आपके पास सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है और इसके जस्ट ऊपर एक और यहां पर क्या होती है बेटा, ब्राइट फ्रिंज होती है, ठीक है। एक और यहां पर आपके पास ब्राइट फ्रिंज होती है ऐसे, ठीक है। इसके नीचे भी यहाँ पर क्या होती है बेटा, ब्राइट फ्रिंज होती है, ठीक है। इसके नीचे भी यहाँ पर क्या होती है बच्चों, ब्राइट फ्रिंज होती है। देख रहे हो आप सभी लोगों को, वेरी गुड। तो between the two bright fringes, यहां से लगाकर यहां तक का जो डिस्टेंस होता है, यहां से लगाकर यहां तक का जो डिस्टेंस होता है बेटा, इसी को हम क्या बोलते हैं, फ्रिंज विड्थ कहते हैं बीटा, जिसका value lambda capital D divided by small D होता है। Lambda capital D divided by small D होता है। लैम्डा को चेंज करोगे फ्रिंज विड्थ चेंज होगा, कैपिटल डी को चेंज करोगे फ्रिंज विड्थ चेंज होगा, स्मॉल डी को चेंज करोगे फ्रिंज विड्थ चेंज होगा बेटा, ठीक है। समझ आया सभी लोगों को? एवरीवन क्लियर है कि नहीं, जल्दी से बताओ। तो यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में अब एक और कॉन्सेप्ट आता है कि सर इन दोनों स्लिट में से किसी एक स्लिट के सामने स्लैब रख देंगे तो क्या होगा। तो किसी एक स्लिट के सामने स्लैब रखने से, if a glass slab of thickness कितना बच्चों T and refractive index mu is placed in in front of one of the slit, तो सारा का सारा पैटर्न क्या हो जाएगा बेटा, शिफ्ट हो जाएगा। यानी कि बच्चों जो आपकी सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज यहां पर हुआ करती थी, जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज यहां पर हुआ करती है, अब यहां नहीं होगी, अब वो कहीं ऊपर होगी। अब वो कहीं कहां पर होगी बेटा, ऊपर होगी। और कितनी ऊपर होगी, उस कितनी ऊपर का जवाब है डेल्टा टी, और उसी को अपन शिफ्ट कहते हैं। कितनी ऊपर होगी, पहला पहले यहां पर बन रहा था सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज, अब यहां नहीं बनेगा, अब कहां बनेगा, थोड़ा ऊपर बनेगा। सर ऊपर ही क्यों? क्योंकि हमने ऊपर की साइड रखा है स्लैब बेटा। अगर स्लैब नीचे रखते तो ये सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज नीचे आ जाता, दैट्स ऑल। ठीक है, चमक रहा है सभी लोगों को। किस डायरेक्शन में शिफ्टिंग होती है बच्चों, किस डायरेक्शन में शिफ्टिंग होती है? जिस डायरेक्शन में हमने स्लैब रखा होता है। वेरी गुड। अच्छा, अब एक बच्चा बोलेगा सर कभी अगर इन दोनों के सामने रख दी तो, यहां भी रख दी और यहां भी रख दी, तो जिसका म्यू इंटू टी बड़ा होगा, जिसका म्यू इंटू टी बड़ा होगा उसकी डायरेक्शन में शिफ्ट होगा, जिसका म्यू इंटू टी बड़ा होगा उसकी डायरेक्शन में शिफ्ट होगा बेटा। ठीक है, चलिए, तो यहां पर एक्स्ट्रा पाथ डिफरेंस आ जाता है which is T into mu minus one बेटा, और जो शिफ्ट है उसकी वैल्यू होती है बेटा T mu minus one into D, T mu minus one into D divided by D बेटा। कितने नंबर ऑफ फ्रिंजेस यहां पर शिफ्ट होते हैं?
इस डेल्टा टी में कितनी फ्रिंजेस आ सकती है? तो भाई एक फ्रिंज विड्थ बीटा के बराबर होता है, तो आप यहां पर क्या करोगे, शिफ्ट के फॉर्मूले को क्या करोगे, डिवाइड कर दोगे किससे बेटा, बीटा से। तो delta T divided by beta, तो number of fringes shift is equal to T mu minus one divided by lambda बेटा। कई बार सवाल ऐसा आता है कि सर, हाँ स्लैब के डायरेक्शन में, कई बार सवाल ऐसा आता है कि दो सोर्सेज एक सर्कल के सेंटर पे रखे हुए हैं इस तरह से, ठीक है, जैसे मैंने डायग्राम में दिखाया। नंबर ऑफ फ्रिंजेस कैसे कैलकुलेट करोगे, इसका बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है बेटा। Delta x is equal to D sine theta या डी कॉस थीटा, दोनों में से कोई एक चीज बनेगी, ठीक है। अब आप जानते हो कि डेल्टा एक्स का वैल्यू क्या रखोगे, मैक्सिमा के लिए इस डेल्टा एक्स के वैल्यू का आप एन लैम्डा रख दोगे बेटा। मैक्सिमा के लिए, नंबर ऑफ मैक्सिमा के लिए डेल्टा एक्स का वैल्यू एन लैम्डा, तो यहां पर डी का वैल्यू दिया होगा। अब आप यहां पर एन की वैल्यू को इस तरह से चेंज करोगे कि कॉस थीटा का वैल्यू वन से बड़ा ना हो और वन से माइनस वन से छोटा ना हो बेटा, तो आपको नंबर ऑफ फ्रिंजेस मिल जाती हैं। I max divided by I minimum का रेशियो, आज ही मैं सुबह आपको जब मॉक टेस्ट करवा रहा था उसमें क्वेश्चन था root I one plus root I two का whole square divided by root I one minus root I two का होल स्क्वायर। अगर आई वन और आई टू बराबर हुए बेटा तो maximum intensity four I naught होगी और मिनिमम इंटेंसिटी जीरो, यानी कि परफेक्ट ब्राइट और परफेक्ट डार्क फ्रिंजेस मिलेगी। Root I one by I two को हम आर बोलते हैं बेटा, इसलिए फॉर्मूला चेंज हो जाएगा। ठीक बच्चों, क्लियर है सभी लोगों को, बात समझ में आई? वेरी गुड। सवाल, सवाल करते हैं, आओ जरा जल्दी से, आओ जरा जल्दी से सवालों की दुनिया में फटाफट, आओ जरा जल्दी से सवालों की दुनिया में फटाफट। वेरी गुड बच्चों, सवाल करेंगे। सबसे पहला सवाल कौन सा? Young's double slit experiment, if the separation between the coherent sources is halved बेटा, सोर्सेस के बीच का सेपरेशन हाफ, यानी कि आपने क्या किया, डी को घटा करके डी बाई टू कर दिया, बहुत बढ़िया। And distance between the screen and the coherent sources is double. अच्छा, ये वर्ड कोहेरेंट क्यों ले रहे हैं बेटा? देखो कोहेरेंट सोर्सेस हमें लेने हैं और मोनोक्रोमेटिक लेने हैं सस्टेनेबल इंटरफेरेंस के लिए। कोहेरेंट सोर्सेस का मतलब होता है ऐसे सोर्सेस जिनकी फ्रीक्वेंसी सेम हो। अगर सेम फ्रीक्वेंसी के नहीं हुए तो पाथ डिफरेंस कांस्टेंट नहीं होगा, जिसकी वजह से सस्टेनेबल इंटरफेरेंस नहीं मिलेगा। तो कोहेरेंट और monochromatic sources is the condition. D को आपने क्या किया बच्चों, इंक्रीज करके टू डी कर दिया, बहुत बढ़िया। तो आप बीटा का वैल्यू क्या लिखते हो, बीटा का वैल्यू लिखते हो sir lambda capital D divided by small D, तो बीटा प्राइम क्या होगा बेटा, लैम्डा तो लैम्डा है, डी की जगह आपने टू डी किया और यहां पर आपने क्या किया सर, डी बाई टू किया, तो यहां पर ये फोर टाइम्स ऑफ बीटा हो रहा है, फोर टाइम्स बीटा हो रहा है, यानी कि ऑप्शन बी हो गया बेटा, फोर टाइम्स हो गया एवरीवन, फोर टाइम्स हो गया, बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखो, अगला सवाल देखो क्या बोल रहा है। Light of wavelength 500 nanometre incident on the Young's double slit experiment, the distance between slit and the screen is 1.8 beta and the distance between slits is 0.4. If the screen moves with a speed of 4 meter per second, कौन मूव कर रहा है बेटा? स्क्रीन दूर जा रहा है। कौन दूर जा रहा है बेटा? स्क्रीन दूर जा रहा है। कुल मिलाकर d of capital D divided by dt, rate of change of, rate of change of किसका पोजीशन बेटा? स्क्रीन का पोजीशन इस कितना दिया हुआ है आपको, 4 मीटर पर सेकंड। वेरी गुड। अच्छा, then the what speed with First maxima will move बेटा, फर्स्ट मैक्सिमा किस स्पीड से मूव करेगा ये आपसे पूछा है। फर्स्ट मैक्सिमा मतलब, फर्स्ट मैक्सिमा मतलब n is equal to 1 बेटा, फर्स्ट मैक्सिमा मतलब n is equal to 1। तो my dear friends, y is equal to आप जानते हैं n lambda capital D divided by small d होता है। जब आप इसको करेंगे dy divided by इसको करेंगे dt, ये हो जाएगा sir n lambda small d constant है। कौन चेंज हो रहा है बेटा? कैपिटल D चेंज हो रहा है विद रेस्पेक्ट टू टाइम। यहां पर हमको बोला गया है n is equal to 1 लेना है, यहां पर हमको बोला गया n is equal to 1 लेना है क्योंकि फर्स्ट ब्राइट फ्रिंज की बात कर रहा है। So my dear friends, dy divided by dt would be, यहां पर लैम्डा का वैल्यू कितना हो जाएगा 500 इंटू में 10 raise to the power minus nine, और ये हो जाएगा बच्चों आपका 0.4 इंटू में 10 raise to the power minus का 3। वेरी गुड, एम एम को मीटर में कन्वर्ट कर दिया और ये वाला वैल्यू हो जाएगा 4 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो यहां पर आपने एक डेसिमल हटाया, एक जीरो लगाया बेटा, 4 से ये आपका 10 हो जाएगा। कुल मिलाकर केवल एक नंबर फैक्टर 5 का बच रहा है, बाकी सब खत्म हो गए। तो 5 M M per second is the correct answer, 5 M M per second is the correct answer. Young's double slit experiment का एम्स 2019 में एक डिफरेंट तरीके का सवाल कि बताओ अगर स्लिट को, अगर हम स्क्रीन को मूव कर रहे हैं, स्क्रीन को अगर हम मूव करा रहे हैं तो जो तुम्हारा कौन बेटा, जो तुम्हारा, अ, फ्रिंज होगा वो किस स्पीड से, जो फर्स्ट आपका ब्राइट फ्रिंज होगा वो किस स्पीड से मूव करेगा, या सेकेंड या थर्ड या फोर्थ या फिफ्थ, कुछ भी यहां पर दिया जा सकता था। ठीक है everyone, very good very good very good, आगे आ जाओ बेटा। Young's double slit experiment. Young's double slit experiment is first performed in air and then in medium other than air. पहले एयर में परफॉर्म किया, अब एयर में नहीं किसी और मीडियम में लेकर चले गए, मतलब लैम्डा में चेंज हो जाएगा, मतलब लैम्डा में चेंज हो जाएगा। Okay, it is found that eighth bright fringe in the medium lies where fifth dark fringe lies in air बेटा। ठीक है, तो यहां पर the refractive index of the medium is nearly, उसने ये पूछा है, उसने ये पूछा है कि पोजीशन ऑफ फिफ्थ डार्क, क्या पूछा है बेटा उसने, कंडीशन क्या है, देखो कंडीशन ये पोजीशन ऑफ किसकी बच्चों, position of fifth dark fringe किसमें, in air is equal to, is equal to position, is equal to position of eighth bright fringe is equal to position of eighth bright fringe in another medium, in another medium बेटा। ठीक है, वेरी गुड। तो बच्चों डार्क फ्रिंज के लिए फॉर्मूला कौन सा यूज होता है, तो फॉर्मूला यूज होता है sir two N minus one into में क्या लिखेंगे sir, lambda capital D divided by small two D. Yes और नो बच्चों, वेरी गुड। अच्छा, यहां पर हम एन का वैल्यू क्या लेंगे, एन का वैल्यू हम 5 लेंगे। क्यों 5 लेंगे, क्योंकि फिफ्थ डार्क फ्रिंज है। एन का वैल्यू 5 लेंगे क्योंकि फिफ्थ डार्क फ्रिंज है। इज इक्वल टू, यहां पर हम क्या लिखेंगे बच्चों, एन लैम्डा, लेकिन लैम्डा प्राइम लिखना पड़ेगा, डेल्टा डी डिवाइडेड बाय क्या लिखोगे, D. Sir why lambda prime, अरे क्योंकि मीडियम चेंज हो गया ना, तो लैम्डा प्राइम को क्या लिखना पड़ेगा, लैम्डा डिवाइडेड बाय म्यू लिखना पड़ेगा। Cauchy's formula, Cauchy's formula, lambda जो होता है बच्चों वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू म्यू होता है। अगर म्यू चेंज होगा तो आपका लैम्डा भी चेंज होगा, मीडियम चेंज होगा तो म्यू चेंज होगा, राइट माय डियर फ्रेंड्स। तो अब यहां पर एन का वैल्यू क्या रखोगे, यहां पर एन का वैल्यू 8 रखोगे। क्यों 8? क्योंकि एट्थ उसने ब्राइट फ्रिंज बोला है। वेरी गुड, वैल्यूज रख के सॉल्व किया सर। यहां पर 5 रखोगे, 5 इंटू 2 तो ये हो जाएगा बेटा आपका 10 minus 1 which is 9 lambda capital D divided by, ये आ जाएगा small two D is equals to, यहां पर अपन 8 रखेंगे, 8 lambda capital D divided by ये हो जाएगा आपका म्यू डी, ये म्यू यहां से रखा, lambda D D, lambda D D cancel, तो म्यू का वैल्यू आ रहा है सर सोलह बटे नौ, सोलह बटे नौ मतलब 1.78 will be the correct answer. ठीक बच्चों, क्लियर है? छोटी छोटी बातें भी मैंने यहां पर लिखी है क्योंकि लिमिटेड क्वेश्चंस कर रहे हैं, लिमिटेड चीजें हमको यहां पर करनी है बेटा, ठीक है। अंतिम समय चल रहा है, लिमिटेड टॉपिक्स, लिमिटेड क्वेश्चंस, ताकि अगर इनसे कुछ आए तो एटलीस्ट हमारा गड़बड़ ना हो बेटा, ठीक है। कॉन्सेप्ट ऑफ मिसिंग वेवलेंथ, आओ जरा यहां पर concept of missing wavelength. White light used to illuminate two slits in Young's double slit experiment beta, the separation between the slits is B and the screen is at a distance of D which is very very larger than B from the slits beta, okay. At a point on the screen directly in front of one of the slit beta, at a point, at a point on the screen directly in front of one of the slits, which wavelengths are missing? इनमें से कौन से वेवलेंथ मिसिंग होंगे, इनमें से कौन से वेवलेंथ मिसिंग होंगे? तो बच्चों इस तरह का सेटअप है आपका, इस तरह का सेटअप है आपका। यहां पर आपको कहा गया है कि सर ये आपकी स्लिट है, ये आपकी स्लिट है, और इनमें से किसी एक स्लिट के सामने, इनमें से किसी एक स्लिट के ठीक सामने, यानी कि इस स्लिट के ठीक सामने यहां पर अगर मान लीजिए हमने होल बना दिया, क्या बना दिया बच्चों, होल बना दिया, तो यहां से कुछ वेवलेंथ हमारी बाहर हो रही है, लेकिन उनमें से कुछ वेवलेंथ मिसिंग है, वो कैसे पता लगाओगे? तो सबसे पहले तो बच्चों, सबसे पहले आपको यह पता चल गया कि सर यहां पर हमें यह मालूम पड़ गया कि इसकी y वैल्यू क्या है। यहां पर हम लिखेंगे सर y का वैल्यू d के बराबर होगा। एवरीवन, y का वैल्यू किसके बराबर होगा बच्चों, d के बराबर होगा। इस लोकेशन पर, इस लोकेशन पर आप लोग एक और बात लिखोगे कि यहां पर अच्छा मिसिंग, मिसिंग का मतलब जो हमें दिखाई ना दे और हमें क्या नहीं दिखता है, जो डार्क होता है। मतलब यहां पर हम कंडीशन कौन सी लेंगे बेटा, डार्क फ्रिंज की कंडीशन लेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ मिसिंग वेवलेंथ में। तो lambda D divided by small two D, अब ये वाई तुम्हें दिया हुआ है, ये भी तुम्हारा वाई है, इक्वेट करेंगे सर तो small d divided by two is equal to यहां पर ये क्या हो जाएगा sir, this is two n minus one into में हो जाएगा sir lambda capital D divided by small two D, two से टू कैंसिल हो जाएगा।
यहां से आप लैम्डा मिसिंग को लिखोगे, यहां से आप लैम्डा मिसिंग को लिखोगे बेटा, तो लैम्डा मिसिंग वुड बी, ये हो जाएगा सर आपका D square divided by this is two N minus one, और यहां पर आ जाएगा कैपिटल डी। अब एन का वैल्यू वन रखोगे तो क्या आएगा बेटा, D square divided by capital D, ठीक है। तो यहां पर आप लिखोगे sir N is equal to one पर, which is D square divided by यहां पर आपका capital D, N is equal to two पर यहां पर क्या आएगा बेटा, डी स्क्वायर डिवाइडेड बाय आपका थ्री डी। लेकिन अब यहां पर क्या होगा सर, इसने बोला है कि स्मॉल डी को बी से रिप्लेस कर दो और कैपिटल डी को स्मॉल डी से रिप्लेस कर दो, तो आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। इन जनरल हम क्या लेते हैं बेटा, इन जनरल हम लेते हैं स्लिट के बीच का सेपरेशन स्मॉल डी और स्लिट और, अ, स्क्रीन के बीच का सेपरेशन कैपिटल डी। इसने यहां पर दिया था स्मॉल बी और स्मॉल डी। हो गया, सबको समझ में आ गई बात, बहुत बढ़िया। अगला, intensity, uh, the intensity at the maximum in Young's double slit experiment is I naught बेटा, maximum intensity is I naught, समझ रहे हो ना। I max, I max यहां पर क्या है बेटा, I max अगर I naught है, इसका मतलब यहां पर ये बोल रहा है फोर टाइम्स ऑफ आई, जहां पर I one is equals to I two is equals to हम आई कहेंगे, जहां पर I one मतलब कि दोनों की इंटेंसिटी यहां पर क्या है बेटा, बराबर बराबर है, आई के बराबर है, और आई नॉट अगर मैक्सिमम है मतलब वो फोर आई के बराबर है बेटा। तो यहां से हमें पता चलता है कि सर आई का वैल्यू हम लिखेंगे आई नॉट डिवाइडेड बाय फोर, यानी कि एक सोर्स की इंटेंसिटी क्या है बच्चों, I naught divided by four है। वेरी गुड। अब उसने बोला है कि distance between the slits is यहां पर फाइव लैम्डा, और बोला गया है what will be the intensity in front of one of the slit on the screen placed at a distance of ten D बेटा। Same to same formula use कर लो आप ये वाला, same to same formula use कर लो ये वाला बेटा, ठीक है। आप इसको यहां से कॉपी करके ले जा सकते हैं, जब इससे कॉपी करके यहां लाए हम, ओ, ओ, हाँ जी आ जाओ, दिख रहा है सभी लोगों को। इसने पूछा कि यहां पर इंटेंसिटी क्या होगी इस जगह पर, यहां पर इंटेंसिटी क्या होगी, आई प्राइम की वैल्यू आपको निकालनी है। बच्चों अगर मुझे y का वैल्यू मालूम है, मुझे अगर y का वैल्यू मालूम है तो I can calculate one thing. y के वैल्यू के पता होने से हम क्या निकाल सकते हैं, तो हमने थोड़ी देर पहले देखा था इंटेंसिटी को निकालने के लिए, इंटेंसिटी को निकालने के लिए आपको क्या चाहिए बच्चों, I one plus I two plus two under the root of आप क्या लिखोगे sir, I one I two into में कॉस ऑफ फाइव। आपको फाइव का वैल्यू चाहिए, फाइव कैसे मिलेगा, जब डेल्टा एक्स मिलेगा। डेल्टा एक्स क्या होता है बेटा, डी इंटू में y divided by capital D. हमको y मालूम है, यहां पर ये क्या हो जाएगा बेटा, d divided by two, yes और नो। तो ये आ गया बच्चों d square divided by two D. अच्छा, तो डेल्टा एक्स को कैलकुलेट किया जा सकता है सर।
डेल्टा एक्स को लिखा जा सकता है ऐसे, delta x is equal to D की जगह हम लिखेंगे बच्चों फाइव लैम्डा इंटू में यहां पर अपन क्या लिखेंगे बच्चों फाइव लैम्डा, नीचे लिखेंगे टू और कैपिटल डी की जगह अपन लिखेंगे बेटा टेन इंटू में यहां पर कितना बच्चों ये फाइव लैम्डा, एक फाइव लैम्डा से फाइव लैम्डा कैंसिल, यहां पर ये हो गया बेटा two, so this comes out to be lambda by four. और हम लिखेंगे sir delta phi is equal to two pi divided by lambda into में डेल्टा एक्स बेटा, डेल्टा एक्स की जगह लैम्डा बाय फोर रखेंगे, आंसर आएगा pi by two, pi by two मतलब ये वाला फैक्टर खत्म, ये वाला फैक्टर जीरो, और ये वाला फैक्टर जीरो मतलब इंटेंसिटी क्या बचेगी sir I one plus I two. I one कितनी बेटा यहां पर I naught by four, I two भी कितनी बेटा आई नॉट बाय फोर, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन सी। ठीक है बच्चों, क्लियर है कैसे सॉल्व करना होता है? थोड़ा रिवर्सल टेक्निक, थोड़ा रिवर्सल टेक्निक। वाई दिया है तो वाई की हेल्प से ये वाला फॉर्मूला यूज किया अपन ने, delta x equals to D Y by D, और यहां से हमने कैलकुलेट किया डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स की मदद से निकाला डेल्टा फाइव, इसको उठा के यहां रखा and we got the answer. ठीक, क्लियर है बच्चों? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बच्चों। अब हम बात करते हैं सर डिफ्रैक्शन की। क्या होता है यहां पर आपके पास दो स्लिट्स नहीं है, एक सिंगल ओपनिंग है या फिर ऑब्स्टेकल है। तो whenever you observe a light ray, ठीक है, coming from a opening which is equal to और कंपेरेबल टू वेवलेंथ बेटा, इसकी साइज किसके कंपेरेबल होनी चाहिए बेटा, comparable to wavelength of light itself बेटा, ठीक है। या फिर आप बोलोगे कि सर यहां पर अगर आपने एक ऑब्स्टेकल रखा है जिसकी साइज इस लैम्डा के कंपेरेबल है, तो we have seen that light rays bends slightly. Ultimately क्या होना चाहिए था, लाइट रे केवल इस रीजन में होनी चाहिए थी, इधर होना चाहिए था डार्कनेस, इधर होना चाहिए था डार्कनेस, लेकिन हम तो ऑब्जर्व करते हैं कि सर लाइट रे फैली हुई है इस पूरे रीजन में। तो यहां पर बनता है बेटा आपके पास एक पैटर्न ऑफ लाइट, यहां पर एक पैटर्न बनता है जिसे हम डिफ्रैक्शन कहते हैं, जिससे सेंटर में आपको मिलती है क्या बच्चों, सेंटर में आपको मिलती है मैक्सिमा और सेंटर के आजू बाजू आपको मिलती है बेटा मिनिमा। ये मिनिमा है, ये मिनिमा है, सेंटर में होती है मैक्सिमा बेटा, ठीक है। यहां पर फॉर्मूला होता है delta x which is path difference is equal to A sine theta, जहां पर ए को हम बोलते हैं opening, equal to N lambda. ये कंडीशन ऑफ मिनिमा, उल्टा वहां पर N lambda condition of maximum था, यहां पर कंडीशन ऑफ मिनिमा है। Angular width of nth minima बेटा, तो आप साइन थीटा निकाल लोगे और एन की वैल्यू वन रखो, टू रखो, थ्री रखो, फोर रखो, उसके हिसाब से आप एंगुलर विड्थ निकाल सकते हो बेटा, ठीक। क्लियर है यहां पर, बहुत बढ़िया। पोजीशन ऑफ एंथ मिनिमा कैसे निकालोगे, Y N lambda D by A बेटा, और यहां पर कई बार डी को फोकल लेंथ के बराबर रखा जाता है, क्योंकि ये जो लेंस है ना, यहां से हम फोकस के बराबर स्क्रीन रखते हैं बेटा, ठीक है। कितनी दूर पर रखते हैं, यहां से हम रखते हैं फोकस के बराबर, बहुत बढ़िया, ठीक है, फोकल प्लेन पर स्क्रीन रखा होता है। फिर delta x equals to A sine theta, two N plus one into में लैम्डा बाई टू, क्योंकि डार्क सेंट्रल डार्क फ्रिंज जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता ना, इसलिए यहां पर एन का वैल्यू हमेशा वन से चलेगा, ठीक है। Okay, condition for maxima, width of central maxima कितना होगा बेटा, यहां पर एक मैक्सिमा बनता है, मैं आपको कर्व बना के दिखाता हूं, मैं आपको कर्व बना के दिखाता हूं, ठीक है, मजा आएगा। हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसा इस तरह का कर्व बनता है बेटा। तो यहां पर अगर आप अभी देखेंगे, इसको भी अगर आप आगे बढ़ाएंगे, this will be like that, ऐसा कुछ, ठीक है। तो ये जो देख रहे होते हो सर, ये सेंटर में आपको मिलता है सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज बेटा। उसके बाद ये फर्स्ट मिनिमा, ये सेकंड मिनिमा, ये थर्ड मिनिमा, ये फोर्थ मिनिमा, ऐसे चलता चला जाता है, ठीक है। Can you look at this graph बेटा, समझ में आ रही है सभी लोगों को? तो यहां पर जो पोजीशन होती है बेटा फर्स्ट मिनिमा की, यहां पर एन का वैल्यू वन रखोगे तो फर्स्ट मिनिमा की पोजीशन क्या होगी, lambda D divided by A. तो जितना फर्स्ट मिनिमा ऊपर है बेटा उतना ही फर्स्ट मिनिमा नीचे है, तो ये हो जाती है आपकी width of central bright fringe बेटा, जिसका वैल्यू होता है two lambda capital D divided by A, ठीक है। समझ में आ रहा फॉर्मूला कैसे बनाया ये? अच्छा, लीनियर विड्थ कैसा होगा बेटा, यहां से अगर आपको ये लीनियर विड्थ चाहिए इसका, यहां से अगर आपको ये लीनियर विड्थ चाहिए, ये वाला, इसको एंगल थीटा बोलते हैं। तो बच्चों ये लीनियर विड्थ कैसे निकालोगे, ये लीनियर विड्थ कैसे निकालोगे, तो लीनियर विड्थ होगा यहां पर, या एंगुलर विड्थ बेटा, ठीक है, इसको बोलेंगे सर लीनियर नहीं, सॉरी एंगुलर विड्थ। तो आप लिखोगे बच्चों angular width is equal to, angular width is equal to ऐसे लिखेंगे अपन, ठीक है, angular width is equal to which is theta, और ये वाला थीटा जो है बच्चों ये क्या हो जाता है आपका, विच इज डब्ल्यू। ये आप देखो बेसिकली क्या लिखोगे यहां पर, बेसिकली लिखोगे यहां से लगाकर यहां तक आए फिर यहां गए, ये क्या है आपका आर्क लेंथ है बेटा, ये क्या है आपका एंगल है। तो आप लिखोगे क्या sir, angle is equal to arc upon radius. Radius किसके, डी के बराबर हो जाएगी, आर्क किसके बराबर हो जाएगी बेटा, डब्ल्यू के बराबर। तो W divided by D is equal to theta ना, तो यहां पर डी को नीचे लेके आ जाओ, तो W divided by capital D and that would be your two lambda divided by A बच्चों। ये आता है आपका एंगुलर, ये आता है angular width of central maxima, ठीक है। सबको क्लियर हुआ फॉर्मूला, लॉजिक, एक्सप्लेनेशन, सारी कुछ चीजें बच्चों, बहुत मस्त था, ठीक है, ठीक है भैया, ये भी समझ में आ गया। अब आता है सर पोलराइजेशन। जो लाइट होती है इज अ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, और हमने पढ़ा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में we have two vectors, one is electric field and one is magnetic field, one is electric field and one is magnetic field. और ये दोनों, ये दोनों सेम फेज में क्या करती है बेटा, ऐसे करती है और प्रोपोगेट करती है इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन। अब जब आपने क्या किया, पोलराइजर लगाया कहीं पर, तो उस पोलराइजर से एक पर्टिकुलर कंपोनेंट क्या हो जाता है बच्चों, छन जाता है, आप ऐसे समझिए, ठीक है। यहां पर पोलराइजर क्या होता है, पोलराइजर में बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं और उन पार्टिकल्स की ग्रेडिंग के हिसाब से यहां पर एक पर्टिकुलर कंपोनेंट क्या हो गया बेटा, एब्जॉर्ब हो गया, तो केवल एक ही तरह के कंपोनेंट्स बाहर निकले, इसको हम बोलते हैं प्लेन पोलराइज्ड लाइट।
ये पोलराइज्ड है या नहीं, इसको ऑब्जर्व करने के लिए हम एनालाइजर लगाते हैं और धीरे धीरे जैसे जैसे आप एनालाइजर को रोटेट करोगे, एनालाइजर को रोटेट करोगे, आप पाओगे कि सर यहां पर इंटेंसिटी डिक्रीज होती जाती है। जितनी इंटेंसिटी यहां पर है उतनी यहां पर नहीं मिलती। अगर दोनों पैरेलल है, इसका ट्रांसमिशन एक्सिस, इसका ट्रांसमिशन एक्सिस पैरेलल है, तो जितनी इंटेंसिटी यहां है उतनी यहां मिलेगी। लेकिन जैसे जैसे रोटेट करोगे वैसे वैसे क्या होता है बेटा, इंटेंसिटी बदलती जाती है। और उसका फॉर्मूला होता है बेटा I is equal to I naught cos square theta, इसे मैलुस लॉ कहते हैं। थीटा होता है बेटा यहां पर angle between the planes of polariser and analyser. ठीक है, यस बच्चों, एवरीवन, ठीक है। यहां पर आप एक और तरीका है जिससे क्या कर सकते हो, लाइट को पोलराइज कर सकते हो। तो अनपोलराइज्ड लाइट को आपने डेंसर मीडियम पर इंसिडेंट किया और कुछ इस तरह से आपने इंसिडेंट किया एक ऐसे एंगल पर जिससे रिफ्लेक्टेड रे और रिफ्लेक्टेड रे एक दूसरे से 90 डिग्री एंगल पर हो गए बेटा, और जो रिफ्लेक्टेड रे है वो 100% प्लेन पोलराइज्ड हो चुका है, जिसके पास केवल मैग्नेटिक फील्ड कंपोनेंट है बेटा, इलेक्ट्रिक फील्ड कंपोनेंट्स गायब हो चुके हैं। ये पार्शियली पोलराइज्ड है, ये 100% पोलराइज्ड है। तो यहां पर ये angle tan theta P is equal to mu होता है। क्या होता है बच्चों, tan theta P is equal to mu. Theta P यहां पर क्या है बेटा, पोलराइजर एंगल है। ठीक है, यस और नो एवरीवन, बहुत बढ़िया। चलिए एक सवाल करते हैं। केरला सीईटी 2014 में सवाल आया था, a polarized light of intensity I naught is passed through another polarizer who pass whose path axis makes an angle of, path axis मतलब axis of transmission 60 degree with the path axis of former beta. What is the intensity of emergent polarized light from the second polarizer? Okay, ठीक है। तो बच्चों मैलुस लॉ के हिसाब से हम फॉर्मूला लिखेंगे sir I is equal to लिखेंगे आई नॉट इंटू में क्या लिखेंगे बेटा, कॉस स्क्वायर थीटा। यहां पर लिखेंगे sir I naught, I naught रहेगा, ये हो जाएगा सर कॉस ऑफ 60 और इस कॉस ऑफ 60 का होल स्क्वायर होगा। सो दैट वुड बी ये होगा आई नॉट, यहां पर हो जाएगा सर वन बाई टू इसका होल स्क्वायर होगा। So that result would be I naught divided by four and correct answer हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, ठीक है बच्चों, वेरी गुड वेरी गुड। ऐसा ही एक सवाल दो neet में भी आया था बेटा, जरा ऐसा ही एक सवाल neet का प्रीवियस ईयर का, उसको भी देख लो जरा। neet पीवाईक्यू क्या आया था, neet पीवाईक्यू आया था, उसको देखो जरा। एक नहीं, दो नहीं, तीन अलग अलग पोलराइजर लिए, ठीक है। यहां पर एक था बेटा पोलराइजर P1, ठीक है, क्या था बच्चों, पोलराइजर P1, फिर था एक पोलराइजर P2, ठीक है, फिर था एक polariser P2 which are at 90 degree with respect to each other. दोनों के प्लेन्स क्या थे बेटा, एक दूसरे से 90 डिग्री पर थे, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यहां पर जो P1 से इंटेंसिटी बाहर हो रही है उसको अपन ने आई नॉट कहा था, जो P1 के बाहर हमें इंटेंसिटी मिल रही थी बेटा वो आई नॉट थी। अब इनके बीच में in the middle of two, in the middle of two we have placed another, we have placed another बेटा, ठीक है, polariser at some angle theta, at some angle theta with क्या बेटा, at some angle theta with P1। तो definitely at some angle 90 minus theta, at some angle 90 minus theta with P2, right.
ठीक है, यस बच्चों, जस्ट अ मिनट। हाँ हाँ जी, आ जाओ जरा। तो यहां पर क्या होगा सर, थीटा, और ये होगा 90 माइनस थीटा। ये कौन सा है बेटा, तो ये पोलराइजर आपका P3 है। वेरी गुड। तो आपसे ये पूछा गया है, आपसे ये पूछा गया है कि जो इंटेंसिटी यहां से पास होगी I2, उसका वैल्यू क्या होगा और वो मैक्सिमम कब हो सकता है। अब ध्यान से सुनना, जो लाइट P1 से पास होगी वो P3 पर इंसिडेंट होगी, जो P3 पर इंसिडेंट होगी वो कहां से पास होगी बेटा, P2 से पास होगी। पहले P1 रखा है, फिर बीच में P3 रखा है बेटा, और लास्ट में आपका P2 रखा हुआ है, ऐसे, ठीक है, P1, P3 और लास्ट में आपका P2, ठीक है। तो जो यहां से निकल कर आया वो आई नोट है, फिर वो इसके ऊपर इंसिडेंट होगा, यहां से कुछ बाहर निकलेगा और वो जाएगा किसके ऊपर, P2 के ऊपर। तो फाइनली P2 से बाहर क्या निकलेगा, ये सवाल था। बच्चों इस सवाल का सॉल्यूशन बहुत सिंपल है। आप लिखोगे जो इंटेंसिटी I3 होगी उसको हम लिखेंगे यहां पर इंटेंसिटी आई नॉट, और लिखा जाएगा बच्चों, लिखा जाएगा इसको क्या, कॉस स्क्वायर, लिखा जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। और यही क्या होगा, यही होगा इंसिडेंट। यही कहां होगा बेटा, इंसिडेंट होगा किसके ऊपर, ऑन P2। ये P2 के ऊपर इंसिडेंट होगा तो हम लिखेंगे I2, I2 is equal to लिखेंगे I3 इंटू में क्या लिखेंगे बेटा, कॉस स्क्वायर अल्फा। अरे इन दोनों के बीच में एंगल क्या है बेटा, P2 और P3 के बीच में एंगल अल्फा है। तो लिखा जाएगा I2, I3 की जगह लिखोगे बेटा आई नॉट, ये हो गया आपका कॉस स्क्वायर थीटा, और ये हो जाएगा बेटा आपका कॉस स्क्वायर यहां पर 90 माइनस अल्फा। तो आप लिखोगे बच्चों ये हो गया आई नॉट, ये हो जाएगा आपका कॉस स्क्वायर थीटा, और यहां पर आप इसको लिखोगे बेटा साइन स्क्वायर थीटा। एवरीवन बहुत बढ़िया। अब दोस्तों बस इतना सा काम करना था कि सर अगर मैं यहां पर 4 से मल्टीप्लाई करूं, 4 से डिवाइड करूं, तो ये रिजल्ट बन जाएगा sir I naught divided by 4, और ये बन जाएगा सर हमारा यहाँ पर साइन स्क्वायर, है ना, साइन स्क्वायर 2 थीटा, ये बन जाएगा सर साइन स्क्वायर 2 थीटा। ये बनेगी सर इंटेंसिटी जो हमारी कहाँ से निकलेगी, आई टू से। और इसके मैक्सिमम होने के लिए क्या होना चाहिए था सर, इसका वैल्यू 1 होना चाहिए था। तो आई टू को अगर तुम चाहते हो मैक्सिमाइज करना तो आपको लिखना पड़ेगा कि सर साइन 2 थीटा का वैल्यू 1, यानी कि यहाँ पर ये होना चाहिए था सर साइन 90, तो 2 थीटा का वैल्यू 90 मतलब कि बच्चों थीटा का वैल्यू होना चाहिए था 45 डिग्री, और अगर 45 डिग्री होता तो यहाँ पर आई टू मैक्स कितना होता बच्चों, आई टू मैक्स आपका हो जाता यहाँ पर आई नॉट डिवाइडेड बाय 4। अब अगर सवाल में बोलता कि यहां पर आई नॉट नहीं, आई नॉट बाई 2 आया, तो ये आंसर आई नॉट बाई 8 हो जाता, वो प्रीवियस ईयर में पूछा था उस तरह से, ठीक है। क्लियर है बच्चों सबको, यहां तक सारी बातें समझ में आ गई? Analyser, polariser, Malus law, Brewster law, सारी चीजें क्लियर है सबको? यस एवरीवन, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे दोस्तों। सारी बातें अगर क्लियर है तो बताओ जरा जल्दी से। यस एवरीवन, फटाफट से थम्स अप करो। सारी चीजें समझ में आ गई। So this is all from my side बेटा, आज के लिए इतना काफी। कल मिलेंगे मॉडर्न फिजिक्स के मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स के साथ। फ्लैट 25% ऑफ चल रहा है 2024 वाले सभी एस्पिरेंट्स के लिए। देखो अर्ली स्टार्ट करोगे, अर्ली फिनिश करेंगे, ज्यादा समय मिलेगा, ज्यादा प्रैक्टिस कर पाएंगे, ज्यादा मॉक टेस्ट दे पाएंगे, ठीक है। तो बच्चों just at the cost of 28,000 rupees, इसमें भी अगर आप MSLIVE कोड लगा लोगे आपको और एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जितने भी बच्चे 2024, 2025 टारगेट कर रहे हैं उनके लिए लिमिटेड पीरियड ऑफर है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लोगे तो जब तक neet क्रैक नहीं होगा तब तक आपके पास सब्सक्रिप्शन एक्टिव रहेगा बिना किसी एडिशनल, बिना किसी एडिशनल पेमेंट के बेटा। जस्ट एक बार लेना है और आपके पास हमेशा रहेगा, ठीक है। अच्छा, कौन कौन से बैचेस है बेटा? तो शौर्य बैच है, लक्ष्य बैच है और पूरी Unacademy NEET की टीम विश्वास बैच और आरंभ प्रो बैच में आपको पढ़ा रही है। विश्वास बैच में अगर आप देखोगे बेटा 28,000 रुपीज में सारा का सारा प्लस सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा। सारे बैचेस, मतलब फिर आप विश्वास भी देख सकते हो, आरंभ भी देख सकते हो, लक्ष्य भी देख सकते हो, शौर्य भी देख सकते हो। और अगर आप 2025 के लिए तैयारी कर रहे हो तो 38,000 इज द कॉस्ट बेटा। MSLIVE कोड लगाओगे आपको मेरी पर्सनल मेंटोरशिप भी मिल जाएगी, मेरा कंप्लीट स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा और आप लोगों को सारे बैचेस का एक्सेस भी मिल जाएगा, ठीक है। एक और बहुत बढ़िया अनाउंसमेंट बेटा, अगर आप ये सारी स्कॉलरशिप, अगर आप सारे के सारे बैचेस लेना चाहते हो लेकिन लिस्ट कॉस्ट में चाहते हो तो अनअकैडमी स्कॉलरशिप टेस्ट डेली होता है, इसमें अपीयर करो, स्कोर करो और स्कॉलरशिप लो, ठीक है। अनअकैडमी सेंटर्स, अगर आप में से कोई बच्चा सोचता है कि सर मेरे को तो ऑफलाइन पढ़ना है, तो अनअकैडमी अब ऑफलाइन भी आ चुका है, ठीक है। और Unacademy centres across India 40 different cities में खुल चुके हैं बेटा। अगर आप इसमें, आप में से कोई भी अगर इंदौर के सेंटर में आकर पढ़ना चाहता है, इंदौर में वी हैव 3 सेंटर्स, इंदौर में वी हैव 3 सेंटर्स बेटा, ठीक है, 3 रनिंग सेंटर्स हमारे पास हैं। तो आप, हम यहाँ पर 11 मई से, हम यहाँ पर 11 मई से स्पेशल neet के बैचेस लॉन्च कर रहे हैं। You can come, you can visit the centre, आप मुझसे मिल सकते हो पर्सनली और बहुत मजा आएगा तैयारी करने का, ठीक है। बाकी कल आपसे मुलाकात होगी। कल कौन सा सेशन है हमारा बता के जाओ जल्दी से, कल कौन सा सेशन है जल्दी से बता के जाओ। कम ऑन एवरीवन, कल कौन सा सेशन है? अच्छा, पीडीएफ कहां पर मिलेगा बेटा? पीडीएफ बता देता हूं मैं। पीडीएफ मिलेगा आपको T dot me slash Mahi sir slash Mahi sir physics, ठीक है। आपको क्या करना है, सर्च करना है अपने टेलीग्राम पे जाकर, ये नाम आपको मिल जाएगा ये टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। कल मॉडर्न फिजिक्स है, यस वेरी गुड। अब आज कमेंट करके बताना मजा आया कि नहीं आया, ठीक है। हर एक चीज हमने प्रॉपर रिवाइज कर ली, कॉन्सेप्ट भी समझ लिया, मैंने समय भी ज्यादा नहीं लिया। देखो 2 घंटे बोला था, 2 घंटे से भी कम में खत्म कर दिया, क्योंकि दिस इज द टाइम जहां पर हमने पढ़ तो सारा कुछ रखा है, अब हमको बस लास्ट मिनट ब्रशिंग करनी है बेटा, तो बहुत ज्यादा समय नहीं लगाएंगे, समय बहुत कीमती है। दिस इज द टाइम जहां पर आपको मैक्सिमम फोकस प्रैक्टिस और मॉक टेस्ट पे करना है, ठीक है। और वही काम हम लोग कर रहे हैं। कल सुबह आपका मॉक टेस्ट होगा बेटा 8 ए एम पर, कल सुबह आपका मॉक टेस्ट होगा बेटा मॉक 4।
सॉरी मॉक फाइव, ठीक है। हम चार मॉक टेस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, अब आपके लिए मॉक टेस्ट फाइव आने वाला है कल सुबह, ठीक है। So this is all from my side, wish you all the very best, do share this video with all of your friends जिनको भी जरूरत है, ठीक है। बाकी आपसे मुलाकात होती रहेगी, तब तक के लिए love you all, all the very best, take care, bye bye.